तो आज हम इस डेढ़ घंटे के वीडियो में सीखने वाले हैं golang को एकदम अच्छा तरीका से। तो बस क्या करो, इस वीडियो को फॉलो करो और बस ध्यान ये देना कि इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जो भी आज हम टॉपिक पढ़ने वाले उसका पीडीएफ का नोट्स मिल जाएगा और जो भी कोड हम आज लिखने वाले वो कोड भी आपको एक फाइल में मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को फॉलो करो, डेढ़ घंटे का वीडियो हम golang एकदम सीख जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आज हम दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले तो हम पहला सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने वाले हैं गो, दूसरा सॉफ्टवेयर हम इंस्टॉल करने वाले हैं वीएस कोड। तो हम गो को इसलिए इंस्टॉल करें क्योंकि हमको अपना कंप्यूटर में golang को यूज़ करना है। तो अगर हमको golang को अपना कंप्यूटर में यूज़ करना है तो हम यूज़ करेंगे गो, तो उसको हमको सिंपली इंस्टॉल करना पड़ेगा। और दूसरा सॉफ्टवेयर को हम इंस्टॉल करने वाले वो है हमारा वीएस कोड। तो हम वीएस कोड को इसलिए इंस्टॉल करें क्योंकि वीएस कोड एक कोड एडिटर है। तो कोड एडिटर क्या होता है, कोड एडिटर का हेल्प से हम उसमें कोडिंग करते हैं। तो अगर हमको अपना कंप्यूटर में कोडिंग करना ईजिली तो हम एक कोड एडिटर को यूज करेंगे, वो है हमारा वीएस कोड। तो अभी हम दो सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम अपना ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं और इस ब्राउज़र में हम सिंपली लिख देते हैं golang और इंटर करके इसको सिंपली हम सर्च कर देते हैं। तो जैसे ये हमारा पहला प्रोफाइल आएगा गो डॉट देव का, उस पर क्लिक करके और डाउनलोड पे हम क्लिक कर देंगे तो ये हमारा एक पेज ओपन हो जाएगा। इसमें डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा होगा। तो हम यहाँ पे अपना ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से golang को डाउनलोड कर लेंगे। तो इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको हम पहले डाउनलोड होने देते हैं। इसको डाउनलोड होने के बाद हम सिंपली क्या करेंगे, एक न्यू फाइल में आएंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे सर्च कर देंगे वीएस कोड और यहाँ पे पहला जो प्रोफाइल आएगा उस पर क्लिक कर देंगे और सिंपली हम डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे क्योंकि हमको डाउनलोड करना है वीएस कोड। तो यहाँ पे सिंपली हम डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा वीएस कोड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारा अब इसको हम डाउनलोड होने देते हैं वीएस कोड को। तो हमारा वीएस कोड हो गया। तो अब सिंपली हम गो पे क्लिक करेंगे जहाँ से हम डाउनलोड किए और गो को हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे यहाँ पे एक्सेप्ट करने के बाद हम सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो ये हमारा फाइल का लोकेशन है तो हम चेंज नहीं करेंगे और सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा इंस्टॉल होने लगेगा। तो ये हमारा फिनिश पे क्लिक कर देंगे क्योंकि ये हमारा इंस्टॉल हो गया। तो अब हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे विंडोज पे हम राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम विंडोज टर्मिनल को ओपन करेंगे और यहाँ पे सिंपली हम सर्च कर देंगे गो वर्जन और यहाँ पे इंटर करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे गो का यहाँ पे वर्जन दिखा दे रहा है। क्यों? क्योंकि हम इंस्टॉल किए तो इसे हम चेक कर लेंगे कि हमारा कौन सा वर्जन का इंस्टॉल हुआ है। उसके बाद हम क्या करेंगे, वीएस कोड पे हम क्लिक करेंगे और वीएस कोड पे क्लिक करेंगे तो ये पेज आएगा। तो सिंपली हम यहाँ पे एक्सेप्ट ऑल एग्रीमेंट कर लेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे, फिर यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पे हमारा अदर के नीचे जितना भी ऑप्शन है उसको हम क्लिक करके चेक कर देंगे। ये हमारा इंपॉर्टेंट होगा।
फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपली नेक्स्ट पे यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे इंस्टॉल पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल होने देते हैं। तो थोड़ा सा इसका हम वेट करते तो इंस्टॉल हो गया। तो सिंपली हम क्या करेंगे, पहले इसको हम क्लोज कर देते पेज को और अब हम क्या करते हैं, सिंपली फिनिश पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम फिनिश पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा क्या करेगा, वी एस कोड को ओपन कर देगा। ओपन नहीं करेगा तो हम मैनुअली इसको ओपन कर लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, सिंपली वी एस कोड को हम ओपन होने देते हैं। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, फाइल्स पे जाएंगे, फाइल्स पे जाएंगे और हम एक अपना फोल्डर बना लेंगे जिसमें हम कोड करने वाले। तो सिंपली फोल्डर यहाँ पे हम बना लेते हैं, उसका नाम हम रखते हैं गो अंडरस्कोर ट्यूटोरियल। तो सिंपली हम एक फाइल बना लेंगे जिसका नाम है गो अंडरस्कोर ट्यूटोरियल और उसका सिंपली हम यहाँ पे ओपन करके राइट क्लिक करेंगे, क्योंकि मेरा विंडोज 11 ही ऑप्शन आ रहा है। तो हम शो मोर ऑप्शन पे जाएंगे और सिंपली ओपन विथ कोड पे क्लिक कर देंगे। तो इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये हमारा वी एस कोड ओपन हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे ये जो पहले जो वी एस कोड का पेज खोला उसको क्लोज कर देते हैं और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम क्लोज कर देंगे जो हमारा फाइल था और अब, अब हम वी एस कोड को मैक्सिमाइज कर लेंगे। तो फर्स्ट टाइम हम इंस्टॉल करेंगे तो कुछ इस तरह का आ रहा होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करके कुछ एक्सटेंशन को इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, गो सर्च करेंगे और यहाँ पे हमारा जो गो ऑप्शन आ रहा होगा उस पर क्लिक कर देंगे और इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारा वी एस कोड में हम गो का एक्सटेंशन इंस्टॉल करें। जैसे ही हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे तो सिंपल हम क्या करेंगे, यहाँ से गो को हटा देंगे। उसके बाद ऊपर क्लिक करेंगे फाइल्स पे, फिर यहाँ पे जो पहला ऑप्शन दे रहा है उस पर क्लिक करके एक हम न्यू फाइल बना लेंगे और इसका नाम हम इसी तरह सिंपली ट्राई डॉट जियो लिख देंगे। जियो लिखने के बाद हम जैसे ही एंटर करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे ये गो का फाइल बन गया और यहाँ पे देखो कुछ हमारे इंस्टॉलेशन का यहाँ पे आ रहा है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इंस्टॉल ऑल पे हम क्लिक कर देंगे, क्योंकि हमको कुछ एक्सटर्नल फाइल भी इंस्टॉल करना पड़ता है golang को यूज करने के लिए। तो जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इसको हम सिंपली थोड़ा सा टाइम देते हैं और ये हमारा इंस्टॉल होने स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे देखो ये हमारा इंस्टॉल हो गया है, इसको हम फास्ट फॉरवर्ड किए। यहाँ पे लिख रहा है ऑल टूल सक्सेसफुल इंस्टॉल, इसका मतलब ये है कि हमारा golang इंस्टॉल हो गया। तो इसको मैंने फास्ट फॉरवर्ड किया था। तो सिंपली अब हम क्या करेंगे, सिंपली सब पेज को हम क्लोज कर देंगे यहाँ पे और सिंपली हम यहाँ पे golang का बेसिक स्ट्रक्चर लिखेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे पैकेज लिखेंगे, यहाँ पे हम मेन लिख देंगे। उसके बाद इंटर करने के बाद हम लिखेंगे यहाँ पे इंपोर्ट, इंपोर्ट लिखने के बाद सिंपली पैरेंथेसिस के अंदर डबल कोट देंगे और वहाँ पे एफ एम टी लिखेंगे। फिर उसके बाद न्यू लाइन में हम लिखेंगे fun C F U N और उसका सी लिख देंगे, उसके बाद सिंपली मेन लिखेंगे और उसके बाद पैरेंथेसिस देने के बाद यहाँ पे हम कर्ली ब्रैकेट देंगे और उसके अंदर सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे F M T dot capital में P R I T, capital P उसका तो सब स्मॉल होगा, प्रिंट एल एन और उसका पैरेंथेसिस देंगे और उसके अंदर हम यहाँ पे सिंपली लिख देंगे डबल कोट के अंदर हेलो और यहाँ पे हम दे देंगे कॉमा, क्या बोलते हैं यहाँ पे हम सिंपली एक ये हम सिंबल दे देंगे और उसके बाद सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक एक्सटेंशन में आके कोड रनर का एक इंस्टॉल हम सॉफ्टवेयर करेंगे, क्योंकि हमको यूज़ करना है रन करने के लिए। तो सिंपली हम यहाँ पे कोड रनर पे आएंगे और इस पे इंस्टॉल कर देंगे। तो ये हमारे सिंपली ये हमारे इंस्टॉल हो गया। तो यहाँ पे हमारा एक न्यू सिंबल आ रहा होगा प्ले टाइप का, तो इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये जो कोड हम अभी लिखे हैं golang में, ये कोड थोड़ा सा टाइम लगेगा कि फर्स्ट टाइम हम रन करें तो ये हमारा थोड़ा सा टाइम लेगा और उसके बाद ये क्या करेगा, हमारा यहाँ पे हेलो को प्रिंट करेगा, जैसे ये हमारा यहाँ पे करा। तो हम फर्स्ट कोड golang का लिखिए, इससे हमारा चेक भी हो गया कि हमारा golang इंस्टॉल हो गया। तो अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम कुछ एक्सटर्नल एक्सटेंशन इंस्टॉल करेंगे जो कि हमारा ऑप्शनल होगा, जिसका हेल्प से हम अपना लुक चेंज कर देंगे वी एस कोड को। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सर्च कर देंगे फ्री कोड कैम, इससे हम डार्क थीम अप्लाई करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको इंस्टॉल करना है तो करें, नहीं तो मत करें, क्योंकि मेरा आदत है इस तरह का एक्सटेंशन इंस्टॉल करके यूज़ करने का। तो सिंपल हम इसे डार्क मोड कर लेंगे, ऑप्शनल है, जरूरी नहीं है कि इंस्टॉल करें। फिर दूसरा सॉफ्टवेयर जो एक्सटेंशन वो हमारा होने वाला है फ्लूइड आइकन। तो सिंपली फ्लूइड सर्च कर देंगे और इंस्टॉल कर लेंगे। तो इससे हमारा ये जो आइकन्स है ये हमारा आइकन हो जाएगा चेंज। फिर लास्ट एक्सटेंशन को हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे, वो है हमारा मटेरियल आइकन थीम। तो सिंपली हम यहाँ पे मटेरियल लिख देंगे तो ये हमारा यहाँ पे एक आ जाएगा मटेरियल आइकन थीम। और इसके बाद सिंपली हम इसको यहाँ से इंस्टॉल कर देंगे तो ये हमारा क्या करेगा कि ये हमारा आइकन यहाँ पे इंस्टॉल कर देगा, चेंज कर देगा। तो ये सब हम यूज़ कर रहे थे सिर्फ और सिर्फ लुक चेंज करने के लिए। तो अब हम क्लोज कर देंगे तो अभी हमारे इंस्टॉलेशन का पार्ट हो गया है कंप्लीट। तो अभी हम ये हम अपना सबसे पहला प्रोग्राम golang में लिख चुके हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये हम प्रोग्राम लिखे ये है क्या। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हमारा लिखा हुआ है पैकेज मेन। तो हम समझते हैं कि पैकेज मेन क्या है। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है इंपोर्ट एफ एम टी, फिर यहाँ पे हमारा लिखा हुआ है फंक सी मेन पैरेंथेसिस, फिर यहाँ पे हमारा लिखा हुआ है F M T dot print L N, फिर हेलो वर्ल्ड के बाद सेमीकोलन। तो यहाँ पे सबसे पहले हम समझते हैं कि पैकेज मेन का मतलब क्या है। पैकेज मेन से इसका मतलब ये है कि जो मेन है ये मेन हमारा एक पैकेज है, ठीक है। और जो भी हम यहाँ नीचे में इसके जो भी हम कोड लिखेंगे वो हमारा इस पैकेज से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि हम अभी golang को अपना सिस्टम इंस्टॉल किए तो golang का हमको हर एक फंक्शनैलिटी यूज करना था, इसलिए हम अपना सिस्टम में golang को इंस्टॉल किए, ठीक है। तो golang क्या है, ओवरऑल एक हमारा सॉफ्टवेयर है। तो सॉफ्टवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर में बहुत सारा हमारा फाइल्स होता है जिसमें कि हमारा फंक्शनैलिटी होता है। तो ये जो हमारा पैकेज है ये एक तरह का फाइल है जो कि हमारा golang का सॉफ्टवेयर में डाला हुआ है। तो ये हमारा जो हम लोग जो हमारा हर एक तरह का फंक्शनैलिटी golang है, golang में दिया हुआ है, वो हमारा इस पैकेज में दिया हुआ है। मतलब कि हमको अगर कुछ भी हमको golang में लिखना है तो वो हमारा मेन पैकेज से जुड़ा हुआ होगा।
तो अगर वो हमारा मेन पैकेज से जुड़ा हुआ है तो हमको क्या करना पड़ेगा, उस मेन पैकेज को हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इस नीचे हम जो भी कोड लिखने वाले वो हमारे ये मेन पैकेज से जुड़ा जुड़ा हुआ जो भी हम फंक्शनैलिटी को यूज करने वाले वो फंक्शनैलिटी हमारा मेन पैकेज में ही दिया हुआ है। मतलब कि golang को हम इंस्टॉल किए और golang का हर एक फंक्शनैलिटी को हमको यूज करना है तो हम सिंपली पैकेज मेन को यहाँ पे हम लिख देंगे, ठीक है। क्योंकि हम जो भी नीचे कोड लिखने वाले, जैसे ये हम कोड लिखे तो ये हमारा इस पैकेज मेन से जुड़ा हुआ है। तो पहला लाइन हम समझ चुके हैं। पहला लाइन में यही दिया हुआ है कि अगर हमको हर एक फंक्शनैलिटी golang का यूज करना है तो हमको यूज करना पड़ेगा पैकेज मेन। जब तक हम यहाँ पे पैकेज मेन नहीं लिखेंगे हम हर एक फंक्शनैलिटी को यूज नहीं कर पाएंगे। तो ये था हमारा फर्स्ट लाइन। सेकेंड लाइन में हमारा यहाँ पे दिया हुआ है इंपोर्ट एफ एम टी, ठीक है। तो ये जो हमारा एफ एम टी है ये हमारा एक फाइल है जो कि हमारा मेन पैकेज में है, ठीक है। हम क्या करें कि हम यहाँ पे एक एफ एम टी फाइल है जिसको हम इंपोर्ट करें कहाँ से, हम पेज पैकेज मेन से हम इंपोर्ट करें एफ एम टी। एफ एम टी क्या है, एफ एम टी हमारा एक फाइल है जो कि हमारा इनपुट आउटपुट का फंक्शनैलिटी को देता है। यहाँ पे जैसे हम कर्सर लाएंगे तो यहाँ पे दिया हुआ है package F M T implement formatted I O. तो आई ओ का मतलब यहाँ पे हमारा आता है इनपुट आई ओ विथ फंक्शंस, ठीक है। तो इसका मतलब यही है कि अगर हम चाहते हैं कि इनपुट आउटपुट करना, मतलब कि कुछ प्रिंट कराना, जैसे कि हम यहाँ पे हेलो को प्रिंट कराएं, ठीक है, तो इस तरह का फंक्शनैलिटी को हमको यूज करना है तो हम सिंपली एफ एम टी एक फाइल है उसको इंपोर्ट करें जो कि हमारा मेन पैकेज में है, ठीक है। उसके नीचे हमारा यहाँ पे लिखा हुआ फंक्शन मेन, तो इसका मतलब ये कि मेन नाम का ये जो पहला मेन था वो हमारा पैकेज है और ये जो दूसरा मेन है ये हमारा फंक्शन है, ठीक है। तो हमारा एक मेन नाम का फंक्शन है, ठीक है, जिसमें हम कोडिंग करेंगे। इसका मतलब ये है कि फंक्शन फंक्शन से हम रिप्रेजेंट करते हैं कि ये हमारा एक फंक्शन है, मेन हमारा उस फंक्शन का नाम है और ये दो पैरेंथेसिस हम यहाँ पे फंक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम जो भी कोडिंग करने वाले हैं उस कोड को हम मेन फंक्शन के अंदर ही करेंगे। तो ये होता है हमारा फंक मेन, ठीक है। और नीचे में हमारा यहाँ पे लिखा हुआ है F M T dot print L N hello world. तो क्योंकि हम एफ एम टी को इसलिए ही इंपोर्ट किए क्योंकि हम इनपुट आउटपुट फंक्शनैलिटी को यूज कर सके, इसलिए हम यहाँ पे सिंपली एफ एम टी लिखे क्योंकि इसके बिना हम इनपुट आउटपुट नहीं कर पाएंगे। उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे प्रिंट एल एन लिखे। जैसे हम प्रिंट एल एन लिखे उसके बाद हम यहाँ से रन किए थे तो ये हमारा क्या कर रहा है, ये हमारा सिंपली ये जो हम इसके अंदर जो हेलो लिखे ये हमारा हेलो को प्रिंट कर दे रहा है। जैसे कि इसको हम जैसे रन किए तो ये हमारे यहाँ पे हेलो को प्रिंट कर दिया। तो जैसे हम किसी भी प्रिंट के अंदर हम यहाँ पे टाइप करेंगे कोई भी टेक्स्ट तो वो हमारा प्रिंट कर देगा। तो प्रिंट एल एन को हम यूज करते हैं यहाँ पे कुछ भी चीज को प्रिंट कराने के लिए। तो अभी हम समझ चुके हैं कि ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है golang का।
तो इससे थोड़ा देर पहले हम क्या किए थे कि ये जो हमारा फाइल है इसमें हम यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ से हम ओपन किए थे वी एस कोड को। यहाँ पे हम क्यों ओपन किए थे, क्यों? क्योंकि जैसे हम यहाँ पे वी एस कोड में एक फाइल बनाए जिसका नाम है ट्राई, तो वो फाइल हमारा इस फोल्डर में डायरेक्टली सेव हो गया। तो हम चाह हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज को स्टोर तो करते हैं, तो हमको इस फोल्डर में हमको सिंपली वी एस कोड का फाइल को स्टोर करना है, इसलिए हम सिंपली यहाँ पे ये फाइल बनाए, ठीक है। तो बाय द वे इसका हर एक source code का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, डाउनलोड कर लेना कोर्स कंप्लीट होने के बाद, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको फंक्शनल फंक्शनैलिटी यूज करते हैं, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे। अगर हमको golang का हर एक फंक्शनैलिटी यूज करना है तो हमको सिंपली ये सब लिखना पड़ेगा, ठीक है। और ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर भी होता है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, सिंपली हम अपना नोट्स को ओपन करते हैं, ठीक है। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, डाउनलोड कर लेना। इसमें पूरा नोट्स डिटेल में लिखा हुआ है जो भी इस कोर्स में हम करने वाले हैं golang का, ठीक है। तो पहला टॉपिक हमारा यहाँ पे दिया हुआ है आउटपुट फंक्शन इन गो, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे आउटपुट तीन तरह का फंक्शन होता है, प्रिंट होता है, प्रिंट एल एन, फिर यहाँ पे होता है प्रिंट एफ, यहाँ देखो यहाँ पे प्रिंट एफ और यहाँ पे प्रिंट एल एन। तो तीन तरह का हमारा फंक्शन होता है आउटपुट का, print L N, print F, print L N. तो तीनों को हम समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा ये ओपन हो जाएगा। फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम टाइप कर देंगे one underscore output dot G O. यहाँ पे गो हम इसलिए टाइप करें क्योंकि हमको golang का फाइल बनाना है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ से क्लिक करके हम इसको क्लोज कर देंगे। तो हम सबसे पहले देखने वाले हैं कि हम कैसे आउटपुट फंक्शन को आउटपुट यूज करने वाले हैं, किसी भी चीज को हम प्रिंट कैसे कराते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमको यहाँ पे पैकेज लिखना पड़ेगा। पैकेज लिखेंगे तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन आ जाएगा पैकेज मेन पे, तो पैकेज मेन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारे यहाँ पे आ गया। फिर हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा इंपोर्ट, यहाँ पे सिंपली हम यहाँ इंपोर्ट लिख देंगे। फिर यहाँ पे हम एक पैरेंथेसिस देंगे, डबल कोट देंगे और उसके अंदर सिंपली हम यहाँ पे एफ एम टी लिख देंगे। एफ एम टी लिखने के बाद सिंपली हमको करना ये है कि यहाँ पे इंटर कर देंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे एफ। एफ के बाद हम सिंपली नीचे हमारे यहाँ पे एफ मेन आ रहा है, तो एफ मेन पे क्लिक कर देंगे तो ये हमारा एक न्यू फंक्शन बन गया जिसके अंदर हम कोडिंग करते हैं। फंक्शन क्या था, फंक्शन जो मेन फंक्शन क्या है, मेन फंक्शन हमारा वो जगह होता है जिसके अंदर हम कोडिंग करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे नोट्स को अपना ओपन करेंगे तो यहाँ पे हमारा तीन ऑप्शन दिया हुआ है कि आउटपुट तीन तरह का होता है, प्रिंट होता है, प्रिंट एफ होता है, प्रिंट एल एन होता है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, प्रिंट जो हमारा फंक्शन है उसको यूज करके देखते हैं। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिख देते हैं F M T, F M T dot P हमारा कैपिटल होगा, फिर पी जैसे लिखेंगे तो हमारा यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहा है, जो हमारा प्रिंट का प्रिंट आ रहा है उस पर क्लिक कर देंगे तो ये हमारा ऑटो कंप्लीट हो गया। तो सिंपली हम यहाँ पे चाहते हैं कि हम यहाँ पे अपना नाम को प्रिंट करना, तो यहाँ पे डबल कोट देंगे और उसके अंदर हम यहाँ पे सिंपली अभिषेक दे देंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम सेमीकोलन दे देंगे। अगर हम सेमीकोलन नहीं देंगे तो ये हमारा एरर थ्रो करेगा। तो सिंपली हम यहाँ पे अभिषेक दे दिए और उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे रन कर रहे थे। इसको हम जैसे ही रन करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे अभिषेक को प्रिंट कर दिया, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, इस लाइन को हम यहाँ पे रेप्लिकेट करते हैं। तो हम यहाँ पे शॉर्टकट यूज करेंगे शिफ्ट एल्ट और डाउन एरो, तो ये हमारा सिंपली इस लाइन को रेप्लिकेट कर देगा। और क्या करेंगे कि अब हम सिंपली इसको फिर से यहाँ पे क्लिक करके रन करते हैं। तो इसको जैसे हम यहाँ पे रन करेंगे तो यहाँ पे देखो हमारा दो बार अभिषेक और अभिषेक प्रिंट करा। तो अगर हम चाहते हैं कि ये हमारा अलग लाइन में पहला जो अभिषेक है वो हमारा एक लाइन में प्रिंट करे, दूसरा अभिषेक है वो हमारा नीचे वाला लाइन में प्रिंट करे, तो हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे प्रिंट एल एन का यूज करेंगे। प्रिंट का मतलब क्या हुआ, अभी हम ये देखिए अगर हम प्रिंट का सिर्फ यूज करेंगे तो हम जितना कुछ भी प्रिंट कराएंगे, जैसे हम यहाँ पे दो चीज को प्रिंट कराएं वो हमारा सेम लाइन में ही प्रिंट कर दिया। बट अगर हम चाहते हैं कि हमारे जो दोनों चीजें अलग अलग लाइन में प्रिंट करें तो सिंपली हम क्या करेंगे, प्रिंट एल एन यहाँ पे टाइप कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, प्रिंट एल एन यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये हमारा रन हो जाएगा। और ये देखो ये हमारा दो अलग अलग लाइन में अभिषेक को प्रिंट करा। तो प्रिंट अगर हम सिर्फ प्रिंट करेंगे तो वो हमारा पहले के जैसा एक लाइन में प्रिंट कर देगा, और अगर हम प्रिंट एल एन करेंगे तो वो हमारा दो अलग अलग लाइन में प्रिंट कर देगा। तो यहाँ पे नोट्स में भी यही लिखा हुआ है कि देखो प्रिंट में क्या लिखा हुआ, the function print its argument with their format और डिफॉल्ट फॉर्मेट। मतलब यहाँ पे कुछ डिटेल में तो पता नहीं चला, बट अगर हम यहाँ पे देखें प्रिंट एल एन में तो नीचे में ये हमारा दिया होगा a new line is added at the end. मतलब कि अगर हम सिर्फ प्रिंट फंक्शन को यूज करेंगे, प्रिंट को यूज करेंगे तो हमारा एक ही लाइन में जो भी कुछ प्रिंट करना कर देगा, बट अगर हम प्रिंट एल एन को यूज करेंगे तो वो हमारा नीचे में और वो हमारा मल्टीपल लाइन में प्रिंट करेगा। तो ये होता है। और नीचे में और हमारा थर्ड टाइप का दिया हुआ है प्रिंट एफ, ठीक है। तो प्रिंट एफ को हम कैसे यूज करेंगे, और सिंपली हम क्या कर लेते हैं कि हम यहाँ पे, अम, एक क्या करते हैं, सिंपली प्रिंट एफ को हम बाद में समझेंगे, ठीक है। प्रिंट एफ को अभी हम इसलिए नहीं समझ रहे क्योंकि हमको यहाँ पे फॉर्मेटिंग करना पड़ेगा। जब हम डेटा टाइप ये सब क्लियर कर लेंगे तब हम समझेंगे प्रिंट एफ को। तो अभी के लिए इसको हम स्किप कर देते हैं। तो अभी हमारा ये आउटपुट फंक्शन हो गया। प्रिंट एफ को हम थोड़ा देर बाद डिस्कस करेंगे। उसके बाद हमारा यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ पे हमारा टॉपिक आता है वो है हमारा कमेंट्स। तो कमेंट्स में क्या होता है, देखो कमेंट्स बहुत ईजी होता है। जैसे कि ये मेरा यहाँ पे हम एक छोटा सा कोड लिखे, ठीक है। यहाँ पे हम छोटा सा कोड लिखे और यहाँ पे हम लिख देंगे, और यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे लिख देंगे, प्रिंटिंग माय नेम, ठीक है। प्रिंटिंग माय नेम हम यहाँ पे लिख दिए। और ये हम चाहते हैं कि जो भी कोड मेरा, ये हम चाहते हैं कि ये जो लाइन है ये हमारा यहाँ पे लिखा रहे और उसके बाद हम चाहते हैं कि इसको हम रन कर दें। तो इसको जैसे ही रन करेंगे तो ये देखो हमारे यहाँ पे एक छोटा सा एरर आ रहा। तो इसको क्या, हम इसको प्रिंट नहीं कराना चाहते, हम नहीं चाहते कि ये हमारा प्रिंट हो, बस, बस हम इतना चाहते कि ये जो दो कोड लाइन है इसके ऊपर ये लिखा रहा है कि प्रिंटिंग माय नेम।
बट हम इसको रन नहीं करना चाहते, ठीक है। बट अगर हम जैसे ही रन करें, ये हमारा एरर थ्रो करा, रन नहीं हो रहा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली हम कोड से जस्ट पहले हम यहाँ पे दो स्लैश दे देंगे और ये हमारा कमेंट हो जाएगा। जैसे दो स्लैश देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पहले के जैसा रन हो जाएगा, कोई एरर नहीं थ्रो करेगा। तो हम यहाँ पे क्या किए, जो कोड हमारा एरर थ्रो कर रहा था जिसकी वजह से हमारा प्रोग्राम रन नहीं हो रहा था, उसको हमें कमेंट कर दिया, ठीक है। तो कमेंट करने से क्या होता है, जैसे हम कमेंट करेंगे उस लाइन को क्या करेगा, जो भी हम, जो हमारा सॉफ्टवेयर जो हम golang को इंस्टॉल किए हैं वो golang वो हमारा उस लाइन को इग्नोर कर देगा। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो भी कोड लिखा हुआ उस लाइन को इग्नोर कराना, तो सिंपली हम यूज कर लेंगे कमेंट को। कमेंट से क्या करते हम सिंपली लाइन को इग्नोर करा देते, वो हमारा यूज नहीं होता, बस कमेंट हो रहा हो जाता है। तो कमेंट दो तरह का होता है, एक सिंगल लाइन होता है और एक डबल लाइन होता है, मल्टीपल लाइन। तो सिंगल लाइन क्या करता है, जैसे ये कोड है तो ये हमारा सिंगल लाइन है, ये हमारे सिर्फ और सिर्फ एक लाइन को ही इग्नोर करेगा। बट अगर हम चाहते हैं जैसे हम यहाँ पे कुछ रैंडम सा टेक्स्ट टाइप कर दिए और हम चाहते हैं इसको भी कमेंट करना, तो हम इसको यूज करेंगे मल्टीपल लाइन। तो पहले स्लैश देंगे, फिर स्टार देंगे, फिर जहां हमारा एंड हो रहा है वहां पे भी हम पहले स्टार देंगे फिर स्लैश देंगे, और उसके बाद देखो ये हमारा कमेंट हो गया। अगर अब हम यहाँ से इसको रन भी करेंगे तो ये बिना एरर थ्रो किए हमारा रन हो जाएगा। तो ये होता है multi line comment. Multi line comment क्या करता है, हमारा मल्टीपल लाइन को कमेंट कर देता है, और ये सिंगल लाइन कमेंट वो हमारा सिंगल लाइन को ही सिर्फ और सिर्फ कमेंट करता है, मतलब एक लाइन को इग्नोर कराना तो हम यहाँ पे डबल स्लैश देंगे, और हम, अगर हमको मल्टीपल लाइन को इग्नोर कराना तो हम यहाँ पे ये मल्टीपल लाइन को हमें इग्नोर, क्या इग्नोर करा देंगे इसका हेल्प से, ठीक है। तो कमेंट्स हम देख चुके हैं। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है वेरिएबल्स। तो वेरिएबल्स क्या होता है, तो देखो आ, सबसे पहले क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक न्यू फाइल बना लेते हैं। यहाँ पे हम टाइप करते हैं to to underscore var dot go, ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा एक वेरिएबल का बन गया। तो अब हम क्या करेंगे, सिंपली हम इसको कंट्रोल ए करते हैं, कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। और इसको यहाँ से हम क्लोज कर देंगे, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, और जो हम लास्ट टाइम कोड लिखे थे उस कोड को हम सिंपली यहाँ से हटा देते हैं। तो ये वेरिएबल्स क्या होता है, तो जैसे मैथ्स में हम क्या करते हैं, हम बनाते हैं लेट एक्स इक्वल्स, मैथ्स में हम क्या करते हैं, एक्स इक्वल्स टू टेन कर देते हैं, तो वो हमारा एक्स क्या हो जाता है, वेरिएबल हो जाता है। एक्स हमारा वेरिएबल भी और उस वेरिएबल का नाम भी हमारा एक्स है। तो इसका मतलब क्या होता है, जैसे कि हम एक्स इक्वल्स टू फाइव किए, इसका मतलब ये होता है कि एक्स हमारा एक वेरिएबल है जिसमें हम फाइव का फाइव वैल्यू स्टोर करके रखें, और उसके बाद जब भी हम एक्स को यूज करेंगे तो एक्स को हम एज अ कैरेक्टर यूज नहीं करेंगे, हम एक्स के बदले फाइव को यूज करेंगे, ठीक है। तो क्या होता है, वेरिएबल हमारा कंटेनर होता है जो कि हमारा कोई और वेरिएबल को अपने आप में स्टोर कर लेता है, ठीक है। तो जिस तरह में मैथ्स में हम यूज करते हैं वेरिएबल्स को, उसी तरह हम प्रोग्रामिंग में भी यूज करते हैं वेरिएबल को। तो प्रोग्रामिंग में वेरिएबल हम कैसे यूज करते हैं, अगर हमको कुछ भी किसी भी चीज को स्टोर कराना है, जैसे कि हमको कोई नंबर को स्टोर कराना है, हमको किसी डेसिमल नंबर को स्टोर कराना है, किसी कैरेक्टर को स्टोर कराना, तो हम उसको एक वेरिएबल में भी स्टोर कर सकते हैं। तो वेरिएबल क्या होता है, हम किसी भी वैल्यू को स्टोर करना चाहते हैं तो हम सिंपली वेरिएबल बना करके हम उसमें स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दे, देखें कि दो तरह से हम वेरिएबल बना सकते हैं। तो पहला वेर कीवर्ड का यूज करके हम वेरिएबल बना सकते हैं, दूसरा हम ये इसका हेल्प से बना सकते हैं। तो पहला हम वेर कीवर्ड का यूज करके देखते हैं कि हम कैसे बना सकते हैं वेरिएबल। तो सिंपली क्या कर देंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे वेर। तो हम चाहते हैं कि अपना एज को स्टोर करना, तो वेर लिख देंगे, इससे हमारा पता चलेगा कि हमें एक वेरिएबल बनाना है। फिर हम उस वेरिएबल का नाम यहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे, फिर यहाँ पे इक्वल्स देंगे और हम उसमें कौन स्टोर करना चाहते हैं वैल्यू, तो हम यहाँ पे अपना एज को स्टोर कर देंगे। फिर यहाँ पे कोलन दे देंगे, सेमी कोलन, और उसके बाद हम क्या करेंगे, ये तो हम यहाँ पे स्टोर कर लिए। अब हम क्या करेंगे, इसको प्रिंट करके देखते हैं कि हम इसको प्रिंट कैसे कराते हैं। तो सिंपली हमको प्रिंट कराना तो सिंपली हमको यहाँ पे एफ एम टी लिखना, फिर डॉट लिखने के बाद हम यहाँ पे सिंपली लिख देंगे प्रिंट। प्रिंट एल एन हम यूज करेंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि अलग अलग लाइन में हर एक चीज को प्रिंट कराना, तो प्रिंट एल एन लिख देंगे और हम सिंपली वेरिएबल का नाम जो हम एज लिखे थे, एज यहाँ पे हम टाइप कर देंगे और उसका सेमी कोलन दे देंगे और यहाँ पे हम इसको क्लिक करके रन करेंगे तो ये हमारा रन हो जाएगा और ये हमारा एज में जो वैल्यू स्टोर किया हुआ 16, ये हमारा 16 को प्रिंट कर दिया। तो ये हमारा 16 को क्यों प्रिंट किया, क्योंकि हम एक वेरिएबल बनाए जिसका नाम हमारा एज है और उसमें हम एक 16 वैल्यू को हम प्रिंट वैल्यू स्टोर करा दिए। और उसके बाद क्या करें, हम उस वेरिएबल को ही प्रिंट करा रहे हैं जिसमें कि हम 16 को स्टोर किए हैं। तो हम यहाँ पे क्या किया, वेर के हेल्प से हम एक वेरिएबल बनाए, यहाँ पे हम उसका नेम दे दिए, इक्वल्स देकर हम उसमें एक वैल्यू स्टोर कर दिए और उसके बाद सिंपली हम इस तरह इसको प्रिंट करा दिए। तो इस तरह से हम एक किसी भी वेरिएबल को हम बना सकते हैं गो में। तो इस तरह से हम पहला तरीका से वेरिएबल बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा दूसरा तरीका दिया हुआ है, इसका हेल्प से भी हम बनाते हैं वेरिएबल, ठीक है। तो इस टाइप का वेरिएबल को हम बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं वेर वेरिएबल, और इस तरह से हम जब भी वेरिएबल बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं इन्फर्ड वेरिएबल। तो अब हम देखते हैं कि इन्फर्ड वेरिएबल कैसे हम बनाएंगे। तो इन्फर्ड वेरिएबल बनाने के लिए सिंपली हमको क्या करना पड़ेगा, अ, देखो यहाँ पे हमारा सिंटैक्स भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या किया हुआ, सबसे पहले एक वेरिएबल का नाम दे दिया, फिर यहाँ पे हमारा सिंबल दिया इन्फर्ड वेरिएबल का, फिर हमारा यहाँ पे वैल्यू को स्टोर कर दिया। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, रैंक, रैंक हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं। फिर यहाँ पे हम इन्फर्ड का सिंबल दे देते हैं जो कि हमारा एक कोलन इक्वल्स है, और हम इसमें चाहते हैं कि हम वन स्टोर करना चाहते हैं, वन इसमें हम टाइप कर देंगे। तो ये हमारा एक वेरिएबल बन गया जो कि इन्फर्ड वेरिएबल है, जिसका नाम हम रैंक रखे और उसमें हम वन वैल्यू स्टोर कर दिए। अब हम क्या चाहते हैं, हम इसको प्रिंट कराना चाहते हैं, तो सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे F M T, F M T dot print L N हम करा देंगे और उसके अंदर हम रैंक टाइप कर देंगे। सिंपली रैंक टाइप करने के बाद सेमीकोलन देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से हम इसको क्लिक करेंगे तो पहले हमारा यहाँ पे 16 को प्रिंट कर देगा, फिर ये हमारा 1 को प्रिंट कर देगा। सेम जैसा हम वेर यूज करते हैं उसी तरह हम इसको यूज करेंगे, बस डिफरेंस ये होता है कि हम इसमें वेर कीवर्ड नहीं लेते, इसमें डायरेक्टली नेम लिखने के बाद इन्फर्ड का सिंबल देते हैं और इसमें वैल्यू को स्टोर कर देते हैं। तो ये होता है हमारा इन्फर्ड वेरिएबल और ये होता है हमारा वेर वेरिएबल। तो अब हम देखते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है। हमारे पास दो तरह का वेरिएबल तो दिया हुआ है, एक हमारा वेर है, दूसरा इन्फर्ड है। तो यहाँ पे हमारा डिफरेंस लिखा हुआ है, तो इस हम डिफरेंस को देखते हैं। तो पहला हमारा ये दिया हुआ है कि जो वेर है उसको हम जो हमारा इनसाइड और आउटसाइड फंक्शन के भी अंदर भी डिक्लेयर कर सकते हैं। जैसे कि देखो ये हमारा मेन फंक्शन है, ठीक है। हम क्या करेंगे कि हम ये जो हम वेरिएबल बनाए, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं रेप्ली कट कर लेते हैं और सिंपली हम यहाँ पे फंक्शन के बाहर प्रिंट करा देंगे, टाइप करा देंगे और उसके बाद भी हम सिंपली रन करेंगे तो ये हमारा बिना एरर थ्रो किए भी रन हो जाएगा जैसे ये। बट अगर हम क्या करते हैं इसको हम सिंपली पहले पोजीशन पे ले आते हैं और ये जो हम इन्फर्ड वेरिएबल बनाया उसको हम ये जो हमारा मेन फंक्शन है इसके बाहर हम प्रिंट यूज करना चाहेंगे तो देखो ये हमारा रेड रेड आ गया, तो ये हमारा एरर थ्रो करेगा। तो पहला डिफरेंस तो ये होता है कि हम मेन फंक्शन के अंदर, ठीक है, ये जो हमारा मेन फंक्शन मेन फंक्शन के अंदर हम इन्फर्ड को यूज कर सकते हैं, बाहर नहीं यूज कर सकते। बट अगर हम वेर को बाहर यूज करना चाहें तो हम यूज कर सकते हैं। और ये हमारा और भी तरह का यहाँ पे हमारा बहुत तरह का डिफरेंस दिया हुआ है, तो इसको थोड़ा सा हम प्रैक्टिस कर लेंगे क्योंकि ये एक घंटे का वीडियो होने वाला, बहुत छोटा सा वीडियो होगा तो इसमें हम डिटेल में नहीं जाने वाले। अब ये हमारा यहाँ पे दिया हुआ है कि डिक्लेयर मल्टीपल वेरिएबल। अगर हम मल्टीपल वेरिएबल को हम यहाँ पे डिक्लेयर करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे? यहाँ पे क्या कर रहे थे हम, यहाँ पे एक ही वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे थे, बट अगर हम चाहते हैं कि मल्टीपल वेरिएबल को हम यहाँ पे डिक्लेयर करना, तो हम कैसे मल्टीपल वेरिएबल को डिक्लेयर करेंगे? सिंपली हम यहाँ पे वेर लिख देंगे और यहाँ पे हम चाहते थे कि ए कॉमा बी कॉमा सी, तीन वेरिएबल हम एक ही लाइन में हम करना चाहते हैं डिक्लेयर, तो हम क्या करेंगे, वेर लिखेंगे, तीन वेरिएबल का नाम देंगे, कॉमा के साथ इक्वल्स देंगे और अब हम यहाँ पे सिंपली उसका वैल्यू को भी हम इस तरह से इंस्टॉल वैल्यू को भी हम इस तरह से सेव कर सकते हैं। तो ठीक है, तो इस तरह से हम यहाँ पे सिंपली वैल्यू को भी हम यहाँ पे सेव कर लेंगे। तो यहाँ पे देखो जैसा हमारे यहाँ पे सिंटैक्स दिया हुआ है इस तरह से हम इसका वैल्यू को भी हम यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो ये हमारा यहाँ पे कुछ एरर थ्रो करा है, तो यहाँ पे स्पेस दे देते जैसा ही पहले था, ठीक है, पहले जैसा स्पेस दे देते। और अब हम क्या करेंगे, सिंपली एफ एम टी लिखेंगे, F M T dot print लिखेंगे, ठीक है, प्रिंट एल एन लिखेंगे और हम क्या करेंगे इसको हम रेप्लिकेट कर देंगे तीन बार और इसमें हम सिंपली लिख देंगे सी, सी लिखने के बाद हम यहाँ पे बी लिख देंगे और बी लिखने के बाद हम यहाँ पे ए लिख देंगे और उसके बाद क्या करेंगे हम सेमीकोलन सबके नीचे हम यहाँ पे दे देते हैं, इस तरह हम सेमीकोलन दे देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको ये हमारा एरर थ्रो करने वाला है। अब हम क्या करेंगे सिंपली फिर से हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा रन हो जाएगा। तो ये हमारा रन हो गया।
तो ये हमारा क्या कर दिया, हमारा हर एक वेरिएबल का वैल्यू को प्रिंट कर दिया। तो यहाँ पे इसी तरह से हम करते हैं यूज, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे देखो हम क्या करते हैं, पहले अगर हम यहाँ से ए को प्रिंट नहीं कराएंगे तो ये हमारे यहाँ पे अंडरलाइन आ जाएगा। अगर हम कोई भी वेरिएबल बनाते हैं और उसको यूज नहीं करते हैं तो वो हमारा एक एरर थ्रो करने लगता है। तो हम कभी भी वेरिएबल बनाएंगे तो हम उसको यूज करेंगे। तो इस तरह से मल्टीपल वेरिएबल्स को भी हम बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट हमारा दिया हुआ है नेमिंग रूल। तो यहाँ पे कुछ रूल दिया हुआ है, इसका रूल से हेल्प से हम वेरिएबल का नेम डिक्लेयर करते हैं। तो इसको पढ़ लेना, खुद से डिस्कस कर लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बस रूल दिया हुआ उसको हमको फॉलो करके डिक्लेयर करना है वेरिएबल नेम को, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, और यहाँ पे कुछ नेमिंग कन्वेंशन दिया तो इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पे तीन तरह का नेमिंग कन्वेंशन दिया हुआ। तो नेमिंग कन्वेंशन क्या होता है, किसी भी वेरिएबल का नेम डिक्लेयर करने का रूल, ठीक है। किसी भी वेरिएबल का नेम हम कैसे डिक्लेयर करते हैं, तो जैसे कि हम यहाँ पे वेर बना दिए, ठीक है। तो चलो हम डिस्कस कर ही लेते हैं कि कैसे हम किसी भी वेरिएबल का नेमिंग करते हैं। तो यहाँ पे देखो नेमिंग कन्वेंशन में ये दिया हुआ नेमिंग रूल में, और variable name must start with a letter और एन अंडरस्कोर। इसका मतलब है कि कभी भी हम वेरिएबल बनाएंगे तो या तो हम उसका नेम स्टार्ट करेंगे तो किसी भी आ, हम लेटर से ए बी सी डी या फिर अंडरस्कोर से, कभी भी हम डिजिट से नहीं करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कि अब variable name can not start with a digit, कभी भी हम किसी भी वेरिएबल नेम को किसी भी डिजिट से स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है। और नीचे हमारे ये दिया हुआ variable name can only contain alpha numeric character underscore. तो ये हमारा कुछ ये दिया हुआ, फिर नीचे ये हमारा दिया हुआ है कि जो हमारा स्मॉल एज और कैपिटल एज ये हमारा दोनों अलग होता है। क्यों? क्योंकि हमारा ये जो golang है वो केस सेंसिटिव लैंग्वेज होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हम क्या करते हैं, और सिंपली हम यहाँ पे करते ये है कि हम यहाँ पे माई टाइप कर देते, फिर उसके बाद हम वन टाइप करते थे, फिर हम यहाँ पे नेम टाइप कर देते, ठीक है। फिर इक्वल्स देने के बाद हम यहाँ पे अभिषेक हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं और उसके बाद सिंपली इसको हम प्रिंट कराते प्रिंट एलन में। तो यहाँ पे हम सिंपली टाइप कर देंगे माई, तो ये हमारे यहाँ पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे सिंपली ये देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा रन हो जाएगा। तो ये जैसे रन हुआ तो ये हमारे यहाँ पे अभिषेक को प्रिंट करा है, ठीक है। तो रूल के अकॉर्डिंग अगर ये वेरिएबल के पहले हम अगर यहाँ पे हम डिजिट दे दिए तो ये हमारा एरर थ्रो करेगा, तो हम यहाँ पे डिजिट नहीं देने वाले, ठीक है। बट अगर हम बीच में ये हम दे देंगे डिजिट तो ये हमारा कोई एरर थ्रो नहीं करेगा। तो यही होता है हमारा रूल नेमिंग रूल। बट अगर ये दोनों के बीच में एक स्पेस दिए तब भी ये हमारा एरर थ्रो करेगा, तो हमको स्पेस भी नहीं देना, ठीक है। और एक और बात ये था कि देखो इसमें हमारा कुछ नेमिंग कन्वेंशन था, तो यहाँ पे हमारा तीन नेमिंग कन्वेंशन था, एक था हमारा स्केन स्नेक केस, पास्कल केस और कैमल केस। तो हम अभी बेसिकली समझ लेते कि यहाँ पे देखो, जैसे हम कोई भी वेरिएबल का नेम डिक्लेयर करेंगे तो कैमल केस में क्या दिया हुआ है, कैमल में दो वर्ड है, तो कैमल का जो पहला वर्ड है, पहला वर्ड का पहला लेटर वो हमारा स्मॉल है, बट कैमल केस में जो दूसरा वर्ड है, दूसरा वर्ड का पहला लेटर वो हमारा कैपिटल। जैसे हम यहाँ पे एग्जांपल दिया माय नेम इज अभिषेक, तो माई का एम स्मॉल है, फिर नेम का आई कैपिटल है, फिर इज का आई कैपिटल है, फिर अभिषेक का ए कैपिटल। तो हम जितना भी वर्ड देंगे पहला वर्ड का पहला कैरेक्टर हमारा स्मॉल होगा, उसके बाद जब भी हम कोई भी न्यू वर्ड उसमें ऐड करेंगे तो उसका पहला कैरेक्टर हमारा कैपिटल होगा, जैसा ये हमारा दिया। और दूसरा हमारा पास्कल दिया तो सिंपल वही होगा कि हमारा जितना भी वर्ड है उसका पहला लेटर जो होगा वो हमारा कैपिटल होगा। और यहाँ पे यही दिया कि जो हमारा स्नेक केस है उसमें हम क्या करेंगे, हम सिंपली नेम लिख देंगे और जैसे हम जहाँ पे भी हम ऐड करेंगे वर्ड्स को वहाँ पे हम सिंपली अंडरस्कोर दे देंगे। तो इस तरह से हम सिंपली कैमल केस को यूज करते हैं। तो ये हो गया हमारा नेमिंग रूल भी हो गया, हम देख ले कि हम मल्टीपल वेरिएबल को कैसे यूज करते हैं, हम देख ले कि हम वेरिएबल्स को कैसे यूज करते हैं golang में। तो अभी ये हमारा इतना टॉपिक हो चुका है। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा यहाँ पे दिया हुआ है कांस्टेंट। तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं, एक न्यू फाइल बना लेते हैं। न्यू फाइल में हम यहाँ पे टाइप करते हैं three three underscore const dot go. और सिंपली अब हम क्या करते हैं, सिंपली हम यहाँ पे आ, लिख देते हैं पैकेज, पैकेज मेन लिखेंगे, फिर यहाँ पे हम लिख देंगे इंपोर्ट, इंपोर्ट लिखने के बाद यहाँ पे हम सिंपली लिख देंगे एफ एम टी, यहाँ पे हम लिख देंगे F M T. F M T लिखने के बाद सिंपली हमको एफ लिखना है और एफ मेन हमको लिखना है और टाइप कर देंगे तो ये हमारा फंक्शन मेन बन जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, जैसे हम लास्ट टाइम वेरिएबल बनाते हैं, जैसे कि variable age, age equals to हमारा सिक्स, सिक्सटीन कर देते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करते हैं कि सिंपली इसको हम प्रिंट करा के देखते हैं, ठीक है। तो सिंपली एफ एम टी और डॉट प्रिंट लिख देंगे और प्रिंट में हम क्या करेंगे, एज को सिंपली प्रिंट करा देंगे। जैसे हम यहाँ पे इसको प्रिंट कराएंगे तो ये हमारा 16 को प्रिंट कर देगा बिना किसी एरर का। तो यहाँ पे देखो ये हमारा 16 को प्रिंट कर दिया है, तो ये हमारे यहाँ पे 16 प्रिंट कर दिया। बट अगर हम क्या चाहेंगे कि इसका जो वेरिएबल का एज है, एज का वैल्यू हम चेंज करना चाहते हैं, हम कर सकते हैं कि एज इक्वल्स टू हम यहाँ पे 56 टाइप कर देंगे, ठीक है, 56 यहाँ पे टाइप कर देंगे और उसके बाद सिंपल हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा जो पहले 16 को प्रिंट करा था अब ये हमारा 56 को प्रिंट करेगा। तो इस तरह से हम किसी भी वेरिएबल का हम वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, तो ठीक है। बट अगर हम चाहते कि ये जो हम वेरिएबल बनाए उसका वैल्यू हम बाद में नहीं चेंज कर सके तो हम सिंपली क्या यूज करेंगे, हम सिंपली बाद में यूज करने वाले हैं कांस्टेंट को। तो कांस्टेंट सेम जिस तरह से हम वेरिएबल बनाते हैं ना उसी तरह कांस्टेंट बनाएंगे। तो सिंपली हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कॉन्स्ट। कॉन्स्ट के बाद हम चाहते हैं कि यहाँ पे हम लिख देंगे कॉन्स्ट ए इक्वल्स टू हम यहाँ पे सिंपली फाइव सिक्स लिख देते और सिक्स लिख देते और उसके बाद हम क्या करेंगे F M T dot print करा देंगे। प्रिंट एल एन यहाँ पे हम यूज़ करते हैं प्रिंट एल एन में हम क्या करते हैं ए को हम यहाँ पे सिंपली प्रिंट कराते हैं और प्रिंट करा देंगे और यहाँ से हम इसको रन करेंगे। तो पहले तो ये हमारा 56 को यहाँ से ये हमारा प्रिंट कर देगा, फिर ये हमारा सिक्स को। बट अगर ये जो हमारा कॉन्स्ट है, कॉन्स्ट का वैल्यू को हम यहाँ पे चेंज करना चाहे तो ये हमारा यहाँ पे रेड रेड हो गया। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम कॉन्स्ट का वैल्यू को हम चेंज करना चाहे तो हम कॉन्स्ट का वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते। तो अगर हम चाहते कि हम कोई भी वेरिएबल बनाएं, ठीक है, जिसका हम बाद में वैल्यू चेंज नहीं करना चाहते, तो हम उसको सिंपली कॉन्स्ट बना देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्स्ट में हमारा दिया हुआ इसी तरह हम बना सकते हैं, कॉन्स्ट को हम कॉन्स्ट का हेल्प से बनाते हैं। और यहाँ पे कुछ नेमिंग इसका रूल दिया हुआ है, ठीक है, कांस्टेंट रूल यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे लिखा constant name follows the same naming rule as variable. जिस तरह से नेमिंग कन्वेंशन यूज करते हैं हम वेरिएबल में, उसी तरह हम कांस्टेंट में भी नेमिंग कन्वेंशन को यूज करेंगे। और यहाँ पे हमारा दिया हुआ है कि constant name are usually written upper case, ठीक है, और constant can be declared inside and outside of a function, ठीक है। तो सेम यही होता है, फिर लास्ट में यही डिफरेंस होता है कि जब भी हम कांस्टेंट बनाते हैं तो उसको हम कोशिश करते हैं कि उसको हम अपर केस में ही बनाएं, क्यों? क्योंकि अगर हम अपर केस में बनाएंगे तो हम उससे पता कर सकेंगे कि उसमें कुछ डिफरेंस है। अगर हमारा अगर हमारा नेम सब एक ही जैसा हुआ तो हम डायरेक्टली डिफरेंस नहीं निकाल पाएंगे कि वो हमारे वेरिएबल है कि कांस्टेंट है। बट अगर हम उसका नेम को वेरिएबल का, जैसे कांस्टेंट का जो भी हम नेम बना रहे हैं उसको हम अपर केस में यूज करेंगे तो उससे हम डायरेक्टली पता कर सकेंगे कि वो हमारा कांस्टेंट है। तो इसलिए हम कांस्टेंट का नेमिंग हम कैपिटल में ही करते हैं। तो ये हमारा कांस्टेंट का भी कॉन्सेप्ट क्लियर, क्लियर हो गया। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारे यहाँ पे दिया हुआ है डेटा टाइप्स, ठीक है। तो डेटा टाइप्स क्या होता है, तो सिंपली हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम टाइप कर देंगे four, four underscore data, data यहाँ पे टाइप कर देंगे अंडरस्कोर टाइप डॉट गो, उसका सिंपली इंटर कर देंगे। और अब हम क्या करेंगे कि सिंपली इसको कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर लेते और सिंपली हम यहाँ पे करेंगे कंट्रोल we कर देंगे और जो लास्ट जो कोड हमारा लिखा हो उसको हम सिंपली यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो अब हम क्या करते हैं कि डेटा टाइप को समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम सिंपली एक वेरिएबल बनाते हैं वेर नम इक्वल्स टू ट्वेल्व और सिंपली हम उसको यहाँ से प्रिंट करा देते हैं, जो कि हमारा नम को प्रिंट करने वाला है। तो नम को सिंपली हम यहाँ से प्रिंट करा देंगे और इसके बाद हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा ट्वेल्व जो वैल्यू स्टोर किया हुआ है उस ट्वेल्व वैल्यू को यहाँ पे सिंपली इजीली प्रिंट कर देगा। तो ये हमारा यहाँ पे ट्वेल्व को प्रिंट कर दिया, ठीक है।
तो नोट्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पे हमारा दिया हुआ data type specifies the size and type of a variable name, ठीक है। और उसके बाद हमारा डेटा टाइप का कुछ टाइप दिया हुआ, जैसे कि बूल है, न्यूमेरिक है, स्ट्रिंग है, और यहाँ पे वो हमारा थोड़ा सा डिटेल में बताया हुआ। तो ये डेटा टाइप क्या होता है, तो जैसे कि हम यहाँ पे वेरिएबल बनाया तो हमने क्या किया, एक वेरिएबल बनाया, उसका नाम हम नम रखे और उसमें हम एक ट्वेल्व वैल्यू को स्टोर किए। तो ये जो हमारा ट्वेल्व है ये तो हमारा वैल्यू है। तो डेटा टाइप क्या होता है, किसी भी वेरिएबल या कांस्टेंट का वैल्यू को हम डेटा टाइप बोलते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि हम ये जो वेरिएबल बनाए इसमें हमारा ट्वेल्व स्टोर किया हुआ, तो ये जो ट्वेल्व है, ट्वेल्व ये हमारा नंबर है, ट्वेल्व हमारा नंबर है, तो ये हमारा किस टाइप का है, जो वैल्यू है वो हमारा नंबर टाइप का है। तो ये क्या हो गया हमारा डेटा टाइप। जो भी जिस तरह का वैल्यू को हम एक वेरिएबल में स्टोर करते हैं उसको हम बोलते हैं डेटा टाइप। तो हम किस तरह का वैल्यू को स्टोर किए वो हो गया हमारा डेटा टाइप। यहाँ पे हम जैसे प्रिंट करें नंबर हो सकता था, अगर हम यहाँ पे चाहते हैं कि अपना नेम को स्टोर करना तो सिंपली हम यहाँ पे ये हम स्टोर कर देते तो ये हमारा अभी को प्रिंट कर देता। अगर हम इसको इस तरह से यहाँ पे क्लिक करके इसको यहाँ से हम रन करेंगे तो ये हमारा सिंपली अभी को प्रिंट कर देगा। तो हम क्या, ये तो हमारा टेक्स्ट टाइप हो गया, ठीक है। तो प्रोग्रामिंग में टेक्स्ट को हम बोलते हैं स्ट्रिंग और नंबर्स को नंबर ही बोलते हैं। तो ये देखो, अगर हम चाहते हैं तो ये हमारा वेरिएबल क्या हो गया, ये हमारा स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल हो गया। क्यों? क्योंकि ये जो वेरिएबल है वो हमारा टेक्स्ट को स्टोर किया, तो टेक्स्ट को हम बोलते हैं प्रोग्रामिंग में स्ट्रिंग। क्योंकि ये हमारा टेक्स्ट को स्टोर किया है तो ये हमारा हो गया स्ट्रिंग टाइप। अगर ये हमारा सिंपली नंबर को स्टोर कर रहा होता तो ये हो जाता हमारा नंबर टाइप का वेरिएबल। तो डेटा टाइप क्या होता है, किस तरह का वैल्यू को हम स्टोर करवाए हैं उसको हम सिंपली बोलते हैं डेटा टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमारा डेटा टाइप समझ चुके कि हमारा किस तरह का वैल्यू होने वाला है वेरिएबल में। क्या वो नंबर टाइप का होगा तो वो हमारा न्यूमेरिक हो गया, क्या वो हमारा टेक्स्ट हो गया तो वो हमारा स्ट्रिंग हो गया। और तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारा इंटीजर, इंटीजर हमारा नंबर टाइप का डेटा टाइप है, न्यूमेरिक है। तो न्यूमेरिक में दो तरह, नंबर दो तरह का होता है, या तो वो हमारा इंटीजर हो सकता है या तो हमारा वो डेसिमल नंबर हो सकता है। तो इंटीजर क्या होता है, इंटीजर वो नंबर होता है जिसमें कोई भी डेसिमल ना हो, फ्रैक्शनल पार्ट नहीं होता हो, और डेसिमल वो हो जिसमें कि हमारा फ्रैक्शनल पार्ट होता है। तो जो डेटा टाइप है इंटीजर, इंटीजर हमारा कुछ इस तरह का दिया हुआ, दो तरह का इंटीजर होता है। पहला होता है हमारा साइंड इंटीजर, दूसरा होता है हमारा अनसाइंड इंटीजर। तो जो साइंड इंटीजर होता है वो हमारा सिर्फ और सिर्फ जो हमारा साइंड इंटीजर होता है वो दो तरह का वैल्यू को स्टोर कर सकता है। वो हमारा पॉजिटिव वैल्यू को स्टोर कर सकता है, वो हमारा नेगेटिव वैल्यू को स्टोर कर सकता है। और जो हमारा दूसरा तरह का इंटीजर होता है जो कि हमारा अनसाइंड इंटीजर, वो हमारा दो तरह का वैल्यू, एक तरह का वैल्यू को स्टोर कर सकता है, वो होता है हमारा सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू। तो हम देखते हैं कि हम साइंड इंटीजर को पहले देखते हैं, फिर लास्ट में हम देखेंगे कि अनसाइंड इंटीजर क्या होता है, ठीक है।
तो यहाँ पे देखो, पहले हम देखते हैं कि साइंड इंटीजर, तो यहाँ पे कुछ हमारा इतना तरह का साइंड इंटीजर होता है, ये हमारा साइंड इंटीजर का टाइप दिया हुआ है। फिर यहाँ पे दिया हुआ है कि वो जो जिस तरह का टाइप दिया हुआ है इंटीजर का, वो हमारा किस तरह उसका साइज कितना होता है, वो हमारा बिट में साइज दिया हुआ और उसका रेंज दिया हुआ कि हम कितना कितना वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। तो हमको बस इतना देना कि हम हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये नहीं है, हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम चाहते हैं कि हम कोई वेरिएबल बनाए जिसमें कि हम बहुत छोटा इंटीजर वैल्यू को स्टोर करना चाहते हैं, तो सिंपली हम वहाँ पे इंट टाइप कर देंगे। तो सिंपली हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कर देंगे, तो ये देखो ये तो हमारा है एक वेरिएबल जिसमें हम 12 वैल्यू स्टोर करके रखें। तो हम क्या करेंगे कि अगर हम यहाँ पे बताना, तो ये तो हमारा डायरेक्टली वेरिएबल इंटीजर का बन गया, ठीक है। बट अगर हम चाहते हैं कि वेरिएबल को हम बता दें कि हम इस टाइप का वेरिएबल को बनाना चाहते हैं जो इस तरह का डेटा टाइप का वैल्यू स्टोर करता हो, मतलब कि हम वेरिएबल को हम बताना चाहते हैं कि मेरा इस डेटा टाइप का ही वैल्यू को स्टोर करना, तो हम क्या करेंगे, वेरिएबल का नेम के साथ हम यहाँ पे कोलन देंगे, कोलन के साथ हम यहाँ पे इंट लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे सिंपली हम नहीं रुको, यहाँ पे हम नोट्स को देखते हैं तो यहाँ पे हमारा सिंटैक्स दिया हुआ होना चाहिए कि हम कैसे लिखते हैं इंटीजर को। तो यहाँ पे देखो ये हमारे यहाँ पे सिंटैक्स नहीं दिया हुआ है। तो देखो हमको क्या करना होता है, अगर हम जब भी इंटीजर का हम वेरिएबल बनाएंगे तो हम इंटीजर का वेरिएबल हम कैसे बनाएंगे, तो हमको क्या करना पड़ेगा, सिंपली हमको क्या करना पड़ेगा, हम चाहते हैं कि हम इंटीजर वेरिएबल बनाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, नेम देंगे, नेम वेरिएबल का नेम के बाद हम एक स्पेस देंगे और उसका टाइप हम वहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे। जैसे कि हम चाहते हैं इंटीजर बनाना, तो हम सिंपली यहाँ पे इंट टाइप कर देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको क्लिक करके रन करेंगे तो ये हमारा 12 को प्रिंट कर देगा बिना किसी एरर का। यहाँ पे क्या हम किए, हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया, ठीक है, उसका हम नेम डिक्लेयर किए, फिर हम उसका टाइप यहाँ पे डिक्लेयर कर दिए। हम बताना चाहते हैं कि जो मेरा नम वेरिएबल है वो मेरा इंटीजर टाइप का होने वाला है और उसमें हम एक इंटीजर वैल्यू स्टोर कर दिए, ठीक है। बट अगर हम इसमें कोई एक डेसिमल नंबर को स्टोर करना चाहेंगे तो ये हमारा एरर थ्रो करेगा। क्यों? क्योंकि हम इसको इंटीजर है, हम बता चुके हैं कि ये हमारा इंटीजर है। बट अगर हम यहाँ से ये जो इंटीजर है इस इंटीजर को हटा देंगे तो ये हमारा एरर थ्रो नहीं करेगा। तो इसलिए हम यहाँ पे वैल्यू, यहाँ पे हम डेटा टाइप बता देते कि अगर हम चाहते कि ये हमारा वेरिएबल में इंटीजर ही स्टोर हो तो हम सिंपली इंटीजर ही स्टोर करेंगे। अगर हम यहाँ पे डेसिमल यूज करना चाहेंगे तो वो हमारा एरर थ्रो करेगा। तो यहाँ पे हमारा बहुत टाइप दिया हुआ, जैसे कि इंट दिया हुआ, int eight, int sixteen, int thirty two, int sixty four. तो ये हमारा सब इंटीजर ही होता है, डिपेंड करता है कि हम कितना बड़ा वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं। अगर हम बहुत छोटा वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं तो सिंपली इंट यूज करेंगे, और अगर हम बहुत बड़ा वैल्यू यूज करना चाहते हैं तो सिंपली इंट 64 यूज करेंगे। यहाँ पे हमारा रेंज दिया हुआ है तो इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे वैल्यूज को स्टोर करेंगे, ठीक है। तो इसमें पॉजिटिव और, और नेगेटिव दोनों वैल्यू को यूज कर स्टोर कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे कोड में सिंपली 12 को हम माइनस ट्वेल्व भी कर देंगे माइनस कर देते और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा बिना किसी एरर का ये हमारा 112 स्टोर कर देगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा साइंड इंटीजर। बट जो हमारा अनसाइंड इंटीजर होता है वो हमारा सेम इसी तरह का होता है, ठीक है। बस वेल फर्क इतना होता है कि उसमें ये हमारा थोड़ा सा रेंज बदल जाता है, यहाँ पे देख लेना, और हाँ, उसमें सिर्फ और सिर्फ हम पॉजिटिव वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। अगर हम क्या करेंगे सिंपली इसको हम रेप्लिकेट करते हैं। रेप्लिकेट करने का शॉर्टकट है शिफ्ट एल्ट डाउन एरो, और इसका नाम हम चेंज कर देते हैं, ठीक है। और इसका हम नाम यहाँ पे चेंज करके यहाँ पे इंट को यू इंट कर देंगे, ठीक है। यू इंट कर देंगे तो ये हमारा एरर थ्रो करने लगेगा। अगर हम यहाँ से यू हटा दें तो ये मेरा एरर नहीं थ्रो करेगा, बट अगर हम यहाँ पे you type कर देंगे तो ये मेरा एरर थ्रो करेगा। क्यों? क्योंकि यू जो होता है मतलब वो हमारा होता है अनसाइंड इंटीजर, और अनसाइंड में हम सिर्फ और सिर्फ एक पॉजिटिव वैल्यू को ही स्टोर कर सकते हैं। तो अगर हम अनसाइंड इंटीजर बनाना चाहेंगे तो इस तरह से हम बना सकते हैं। और यहाँ पे हमारा टाइप दिया हुआ जैसे कि यू एट, यू सिक्सटीन, तो अगर हम अलग टाइप को बनाना चाहते हैं तो सिंपली हम यहाँ पे सिक्सटीन टाइप कर देंगे तो ये हमारा यू सिक्सटीन का बन जाएगा। यहाँ पे हम यहाँ पे थर्टी टू या फिर हम यहाँ पे सिक्सटी फोर, तो ये हमारा कैपेसिटी के अकॉर्डिंग कितना वैल्यू स्टोर कर सकता है उसके हिसाब से ये हमारा इंटीजर बन जाएगा। तो ये तो हो गया हमारा इंटीजर टाइप। दो तरह का होता है, होता है जिसमें हम वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं, वो अगर हम साइन करेंगे तो उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वैल्यू स्टोर करेंगे, और अगर हम उसमें हम अनसाइन करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव यूज कर सकते हैं। और उसके बाद हमारे यहाँ पे दिया हुआ है फ्लोट। फ्लोट हमारा क्या होता है, डेसिमल टाइप होता है, ठीक है। तो फ्लोट वेरिएबल यहाँ पे हमारा फ्लोट का टाइप दिया F thirty two, F sixty four. अगर हम बहुत बड़ा फ्लोट यूज करना चाहते हैं तो एफ सिक्सटी फोर यूज करेंगे, छोटा फ्लोट यूज करना चाहते हैं तो एफ थर्टी टू को यूज कर लेंगे। मतलब कि तो यहाँ पे हमारा रेंज दिया, मतलब कि छोटा डेसिमल नंबर को यूज करना तो एफ थर्टी टू, और बड़ा डेसिमल नंबर को हमको यूज करना है तो एफ सिक्सटी फोर हम सिंपली टाइप कर देंगे। तो हम देखते हैं कैसे हम बनाते हैं फ्लोट को, ठीक है। तो सिंपली हम क्या करते हैं, इसको रेप्लिकेट कर लेते हैं और हम यहाँ पे क्या करते हैं, वेर नम टू कर देते। नम टू करने के बाद सिंपली हम यहाँ पे इसको डेसिमल नंबर बना देते, जैसे कि ये हो गया हमारा डेसिमल नंबर। और अब हम क्या करते, इसको हम यहाँ से हटा देंगे। अगर हम इसको यहाँ से सिंपली हटा देंगे तो ये देखो हमारा ये एरर अभी थ्रो कर रहा है। एरर क्यों थ्रो करा, तो हम यहाँ पे सिंपली देखते हैं यहाँ पे क्या रहा, डिक्लेयर बट नॉट यूज. हाँ, यहाँ पे हम डिक्लेयर तो कर दिए बट यूज नहीं किए। तो हम क्या करेंगे, इसको रेप्लिकेट करेंगे और यहाँ पे सिंपली नम टू को हम सिंपली यहाँ से प्रिंट करा देंगे, तो ये हमारा एरर थ्रो करना बंद कर देगा। बट अगर हम इसको डिक्लेयर करना चाहते हैं कि ये हमारा फ्लोट वेरिएबल है तो सिंपली नेम के बाद स्पेस देंगे, फिर यहाँ पे ये हम लिख देंगे फ्लोट। फ्लोट है यहाँ पे हमारा दो ऑप्शन दे दिया, तो हम कोई भी यहाँ पे हम टाइप कर देंगे तो ये हमारा उस फ्लोट का वेरिएबल बन जाएगा। और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा रन हो जाएगा। तो इस तरह से हम एक फ्लोट का वेरिएबल बनाते हैं। अगर हम एफ सिक्सटी फोर डाले तो ये मतलब कि हमारा बड़ा फ्लोट फ्लोट पॉइंट हम स्टोर करना चाहते हैं, बड़ा डेसिमल स्टोर करना चाहते हैं। और अगर हम यहाँ पे एफ थर्टी टू देंगे, अगर हम यहाँ पे एफ थर्टी टू देंगे तो ये हमारा छोटा डेसिमल पॉइंट को स्टोर करेगा। तो अभी हम देख चुके हैं इंटीजर क्या होता है, फ्लोट क्या होता है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे दिया हुआ है स्ट्रिंग। तो यहाँ पे स्ट्रिंग, स्ट्रिंग हम ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि क्या होता है। स्ट्रिंग मतलब टेक्स्ट। अगर हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं var, var name equals to हम यहाँ पे कर देते हैं अभी, ठीक है। और सिंपली हम क्या करते हैं F M T dot print हम यहाँ पे सिंपली करा देते हैं और उसमें हम सिंपली नेम को प्रिंट करा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको हम रन कर देंगे तो ये अभी को प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो ये हमारा अभी को प्रिंट कर दिया और ये हमारा स्ट्रिंग टाइप होने वाला है। यहाँ पे हम कोई भी यहाँ पे हम डिक्लेयर नहीं करते कि हमारा स्ट्रिंग स्टोर होने वाला है। तो ये अगर हम सिंपली डबल कोट दे देंगे तो वो ऑटोमेटिकली कंपाइलर समझ जाएगा कि ये हमारा स्ट्रिंग वेरिएबल है, ठीक है। स्ट्रिंग मतलब टेक्स्ट, किसी भी वेरिएबल में हम टेक्स्ट को स्टोर करना चाहते हैं तो सिंपली हम यूज करते हैं स्ट्रिंग को। और यहाँ पे हमारा एक और यहाँ पे दिया हुआ था बूल। तो बूल क्या होता है, बूल का मतलब होता है ट्रू या फॉल्स। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि हम बूल, बूल को कैसे यूज करते हैं। तो सिंपली हमें क्या करते हैं, var yes equal to simply हम यहाँ पे ट्रू टाइप कर देते हैं और simply F M T dot print में हम क्या करते हैं, ये जो हमारा यस है, यस को सिंपली हम यहाँ से प्रिंट करा देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा प्रिंट कर देगा। अभी के नीचे देखना ये हमारा ट्रू प्रिंट कर दिया। और अगर हम यहाँ पे सिंपली फॉल्स यहाँ पे टाइप कर देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे और फॉल्स को प्रिंट कर देगा। तो बुलियन का मतलब क्या होता है, बुलियन का मतलब होता है ट्रू या फॉल्स, ठीक है, <clears throat> मतलब सही या गलत। बुलियन में हम दो चीजें स्टोर करते हैं, ट्रू या फॉल्स। जैसे हम यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे फॉल्स स्टोर किया, अगर हमको डिक्लेयर करना है बुलियन वेरिएबल होगा तो सिंपली हम यहाँ पे बूल टाइप कर देंगे और ये हमारा बुलियन वेरिएबल बन जाएगा। और अगर हम इसमें कोई नंबर टाइप करेंगे तो ये हमारा एरर थ्रो करेगा। तो सिंपली हम क्या करेंगे, ट्रू या फॉल्स इसमें हम स्टोर करेंगे तो ये हमारा प्रिंट कर देगा ट्रू या फॉल्स, मतलब कि बुलियन को प्रिंट करेगा। तो डेटा टाइप तीन तरह का होता है। वो पहला हमारे यहाँ पे दिया हुआ है कि बुलियन, न्यूमेरिक और स्ट्रिंग, जो तीनों हम देख चुके हैं। तो हमारा डेटा टाइप हो चुका है क्लियर। तो यहाँ पे देखो, जो इससे पहले हम यहाँ पे सबसे फर्स्ट डिक्लेयर जो वैर था, वैर नहीं, वैर से पहले हमारा आउटपुट था, उसमें हम देखे थे कि तीन तरह से हम प्रिंट कराते हैं, प्रिंट एल और प्रिंट, देखो ये हमारा क्या करते हैं, प्रिंट यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। तो दो तरह से हम प्रिंट करा के देखे थे, प्रिंट और प्रिंट एल एन। बट यहाँ पे एक और तरह का हमारा आउटपुट होता है, वो होता है हमारा प्रिंट एफ। तो हम क्या करते हैं सिंपली, अब हम अब हम समझ लेते हैं कि प्रिंट एफ को हम कैसे यूज करते हैं, ठीक है। तो जैसे हम नोट्स को ओपन करेंगे आउटपुट वाला को, तो यहाँ पे हमारा आउटपुट का कहाँ गया चेक करने दो, तो ये हमारा यहाँ पे दिया हुआ, ये हमारा प्रिंट एल एन यहाँ पे प्रिंट एफ है, ये दिया हुआ है, ठीक है। तो प्रिंट एफ में हम यूज करते हैं फॉर्मेटिंग वर्ब्स को। तो हम यहाँ पे बेसिक बेसिक सा फॉर्मेटिंग वर्ब्स को यूज करके देखते हैं। तो यहाँ पे देखो ये हमारा परसेंट पी और परसेंट टी, तो परसेंट वी का वैल्यू होता है, वैल्यू होता है हमारा, परसेंट वी का मतलब होता है वैल्यू, परसेंट टी का मतलब होता है टाइप। तो जैसे कि हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक वेरिएबल बनाते हैं, ठीक है, var N U equals to twelve और उसका सिंपली कर देंगे var N A equals to Abhishek, ठीक है। सिंपली अब हम क्या करेंगे, प्रिंट एफ एम टी लिख देंगे, F M T dot print F कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम सिंपली क्या कर देंगे, लिख देंगे आ, आ, लिख देंगे द द वैल्यू ऑफ, ठीक है, the value of N U is करने के बाद यहाँ पे हम लिख देंगे percent percent V and type is percent T, और उस कैपिटल टी हमको यहाँ पे करना पड़ेगा परसेंट टी, और कॉमा देने के बाद हम यहाँ पे एन यू लिख देंगे, कॉमा देने के बाद सिंपली हम यहाँ पे एन यू लिख देंगे, ठीक है। और उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे कोलन दे देंगे और इसको फिलहाल हम यहाँ पे कमेंट कर देते हैं, और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा रन होगा और ये प्रिंट कर देगा value of N U is, देखो ये हमारा प्रिंट कर दिया value of N U is twelve and type is int. तो जैसे कि हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाए, ठीक है, उस वेरिएबल को हम यूज करना चाहते हैं इस प्रिंट एल के अंदर, ठीक है, और डबल कोट्स के अंदर इस सब स्ट्रिंग के साथ यूज करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे क्या किए कि यहाँ पे हम टाइप कर दिए परसेंट वी, तो परसेंट वी का मतलब होता है वैल्यू, और यहाँ पे हम टाइप किए परसेंट टी, तो परसेंट टी का मतलब होता है टाइप। तो जैसे ही हम यहाँ पे रन किए तो यहाँ पे सेम टेक्स्ट हमारा प्रिंट हो गया, बस फर्क यह है कि जहाँ पे हमारा परसेंट वी है वहाँ पे हमारा ट्वेल्व को प्रिंट कर दिया, और जहाँ पे हमारा परसेंट टी है वहाँ पे हमारा इंट को प्रिंट कर दिया। तो जहाँ भी हम परसेंट वी लिखेंगे और वहाँ पे कॉमा देने के बाद एन यू और एन यू दे दिए, तो इसका मतलब ये हुआ ये जो हमारा परसेंट वी है वैल्यू प्रिंट कर दो एन यू का यहाँ पे, और यहाँ पे टाइप प्रिंट कर दो एन यू का। मतलब कि जैसे कि हम यहाँ पे दो वेरिएबल दे दिए, तो ये दोनों का वेरिएबल का वैल्यू और वेरिएबल का टाइप ये हमारे यहाँ पे प्रिंट कर दिया। जैसे इस वेरिएबल में हम यहाँ पे 12 स्टोर किए थे तो ये हमारे यहाँ पे 12 को प्रिंट कर दिया, और ये हमारा बाय डिफॉल्ट इंटीजर है तो ये हमारा इंट को टाइप कर दिया। तो अगर हम चाहते हैं कि किसी भी प्रिंट में हम डायरेक्टली वैल्यू को प्रिंट कराना चाहते हैं तो परसेंट we दे देंगे और कॉमा देने के बाद उस वेरिएबल का नाम दे देंगे, और उसका हम अगर हम टाइप प्रिंट करना चाहते हैं तो परसेंट टी दे देंगे, और उसके बाद सिंपली हम उस वेरिएबल का नाम दे देंगे। तो इस तरह से हम प्रिंट एफ को यूज करते हैं। प्रिंट एफ में हम टाइप पता कर सकते हैं, उसका वैल्यू पता कर सकते हैं।
तो ये हमारा एक छोटा सा शॉर्टकट होता है, हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रिंग में कुछ टेक्स्ट ऐड ना करें। अगर हम इसको यूज़ नहीं करते तो हमको यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ कोड लिखना पड़ता है सेम इसका वैल्यू और टाइप को प्रिंट कराने के लिए। तो ये हमारा एक तरह से शॉर्टकट होता है जो कि अभी हम समझ चुके हैं। तो ये अभी हमारा डेटा टाइप हो चुका, बहुत कुछ टॉपिक अभी हम देख चुके हैं। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे आ रहा है, तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा यहाँ पे है, नेक्स्ट टॉपिक हम यहाँ पे देखते हैं ऑपरेटर्स को, ठीक है। तो ऑपरेटर क्या होता है? ऑपरेटर होता है हमारा, जैसे कि यहाँ पे देखो ऑपरेटर दिया, operator are used to perform operation on variables and value. जैसे कि हमारे पास दो, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम फाइव टाइप करते हैं, एक फाइल बनाते हैं जिसका नाम रख देते हैं five underscore operator dot go, ठीक है। एक फाइल हम बना लेते हैं जिसका नाम हम ऑपरेटर लिख देंगे, ठीक है। और सिंपली हम क्या करेंगे कि कंट्रोल ए यहाँ से कर लेते, कंट्रोल सी, और इसको यहाँ से हम क्लोज कर देते और यहाँ पे सिंपली हम इसको पेस्ट करके जो पुराना कोड है उस सब कोड को हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। ये सब कोड को हम यहाँ से सिलेक्ट करके डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, जैसे कि हम वेरिएबल बनाते हैं var num one equals to one twelve twelve और var num two equals to कोई वैल्यू स्टोर कर देते हैं, ठीक है। और हम चाहते हैं कि ये जो हमारा दो वेरिएबल है, इस दो वेरिएबल को हम ऐड करना चाहते हैं या फिर इस दोनों वेरिएबल को हम मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, दोनों वेरिएबल को हम डिवाइड करना चाहते हैं, तो हम क्या यूज करेंगे, हम सिंपली यूज करेंगे ऑपरेटर को। हम कोई भी मैथमेटिकली टास्क यूज करना चाहते हैं किसी भी वैल्यू के लिए या फिर किसी भी वेरिएबल के लिए, तो हम यूज करेंगे ऑपरेटर। तो यहाँ पे हमारा ऑपरेटर कुछ टाइप दिया हुआ, जैसे कि हमारा दिया arithmetic operator, assignment operator, comparison operator, logical operator and bitwise operator. तो बिटवाइज ऑपरेटर को हम डिस्कस नहीं करेंगे, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बट पहला चार operator arithmetic, compare, comparison, assignment, logical, ये हमारा इंपॉर्टेंट ऑपरेटर होता है, तो इसको हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमारे यहाँ पे दिया हुआ अर्थमेटिक ऑपरेटर। तो अर्थमेटिक ऑपरेटर क्या होता है? Arithmetic operator are use to perform common mathematical operation, मतलब कि हमको सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन करना, तो हम सिंपली यूज करें। यहाँ पे हमारा लिस्ट दिया हुआ है, तो हम पहला चार को मतलब basic basic plus minus multiply divide करना, तो हम सिंपली अर्थमेटिक ऑपरेटर यूज करेंगे। तो हम कैसे यूज करेंगे, तो देखो सिंपली हम क्या कर देंगे, हम ये दोनों वेरिएबल को हम यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, तो एफ एम टी डॉट हम यहाँ पे सिंपली प्रिंट एलन कर देंगे और उसमें हम लिखेंगे num one plus num two और उसका सिंपली हम क्या करें, यहाँ पे एक सेमी कॉलन देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे। तो ये हमारा क्या करेगा, ये दोनों जो वेरिएबल दिया हुआ है दोनों वेरिएबल को ये सिंपली प्रिंट कर देगा। तो पहला में हम ट्वेल्व रखें, सेकंड में हम थर्टी फोर रखें, तो ये हमारा फोर्टी सिक्स ये हमारा प्रिंट कर दिया। सेम इसी तरह हम यहाँ पे माइनस करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे माइनस कर देंगे और हम यहाँ पे हम मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं और यहाँ पे हम सिंपली डिवाइड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली इसको यहाँ से हम इसको रन करेंगे तो ये हमारा प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देगा, ठीक है। तो इस तरह से हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जैसे हम नोट्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पे हमारा लाइन में लिखा हुआ है कि ये दिया वेरिएबल्स एंड वैल्यूज के लिए। तो वेरिएबल में हम देख ले कैसे हम यूज करेंगे ऑपरेटर को, बट हम कैसे यूज करेंगे आ, किसी भी वैल्यू के लिए। तो जैसे कि हम क्या करते हैं सिंपली इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं यहाँ पे ये जो हमारा नम वन दिया इसके बदले हम ट्वेंटी थ्री कर देते हैं और ये जो नम वन दिया हुआ नम वन के बदले हम यहाँ पे कोई भी रैंडम टाइप कर देते हैं और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये जो हमारा यहाँ पे डायरेक्टली ये मल्टीप्लाई करके भी उसका वैल्यू को ये हमारा प्रिंट कर देगा। तो यहाँ पे जैसे हम दो वेरिएबल्स के लिए यूज कर रहे थे ऑपरेटर, इसी तरह हम यहाँ पे दो वैल्यूज के लिए भी डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। तो ये हम देख चुके हैं कि वैल्यू कैसे हम ऑपरेटर यूज करते हैं किसी वेरिएबल के लिए। वेरिएबल के लिए सिंपली वेरिएबल का नाम लिखना होता है और डायरेक्टली डायरेक्टली वैल्यू के लिए हमको सिर्फ सिर्फ डायरेक्ट वैल्यू देना पड़ता है और ऑपरेटर हमको देना पड़ता है। तो ऑपरेटर बेसिकली क्या होता है, सिंबल होता है। जैसे हम प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं उसी तरह ये हो गया हमारा ऑपरेटर। तो ये था हमारा पहला अर्थमेटिक ऑपरेटर। तो दूसरा ऑपरेटर हमारा यहाँ पे दिया हुआ असाइनमेंट ऑपरेटर। तो असाइनमेंट ऑपरेटर क्या होता है, यहाँ पे दिया हुआ प्लस, यहाँ पे दिया हुआ इक्वल्स दिया हुआ, प्लस इक्वल्स दिया हुआ, माइनस इक्वल्स दिया हुआ। तो हम इसको कैसे यूज करेंगे, सिंपली देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल हम बना लेते हैं var num three equals to twelve, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे चाहते हैं कि जो नम थ्री है इसमें हम टेन और ऐड करना चाहते हैं, बट हम प्रिंट एलन को यूज नहीं करना चाहते, तो हम कैसे ऐड करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, नम लिखेंगे, नम थ्री फिर प्लस इक्वल्स टू टेन और उसके बाद सिंपली क्या करेंगे, इसको हम सिंपली प्रिंट करा देंगे। F M T dot print में हम सिंपली num num three type कर देंगे, ठीक। नम नम थ्री टाइप करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको प्रिंट एलन कर देते हैं। प्रिंट एलन में हम यहाँ प्रिंट कराएंगे और उसके बाद सिंपली हम इसको यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा ट्वेंटी टू को प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या करा है, एक वेरिएबल है जिसमें ट्वेल्व स्टोर किया हुआ, उसके बाद नीचे में लाइन में क्या करा है, क्या बोला नम थ्री में प्लस कर दो टेन को, ठीक है। अगर हम इसी तरह इसका चेंज करके माइनस कर देंगे तो ये हमारा ट्वेल्व में से टेन को माइनस कर देगा और ये हमारा सिंपली टू को यहाँ पे प्रिंट कर देगा। उसी तरह अगर हम यहाँ पे ये मल्टीप्लाई करना चाहेंगे तो मल्टीप्लाई दे देंगे इक्वल से पहले और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा मल्टीप्लाई भी कर देगा। तो इस तरह से हम असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर हो गया। फिर नेक्स्ट ऑपरेटर हमारा यहाँ पे दिया हुआ है कंपैरिजन ऑपरेटर। तो ये देखो ये हमारा कंपैरिजन ऑपरेटर दिया हुआ है, ठीक है। तो हम कंपेयर क्या करते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे अम, हमारे यहाँ पे दो वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है, नम वन नम टू। तो हम क्या करेंगे, प्रिंट करा देते हैं F M T dot print L N में हम कर देते हैं कि अगर क्या मेरा नम वन बराबर है नम टू का, ये जो हमारा डबल इक्वल्स होता है ना, तो प्रोग्रामिंग में हम इसको इक्वल्स बोलते हैं, ठीक है। तो इस ऑपरेटर का हेल्प से हम कंपेयर करते हैं कि क्या मेरा नम वन बराबर है नम टू का। तो जैसे हम इसको यहाँ से हम इसको रन करेंगे तो ये हमारा रन होगा और ये हमारे यहाँ पे रिटर्न कर देगा फॉल्स। ये हमारे यहाँ पे फॉल्स प्रिंट करा है, क्यों? क्योंकि नम वन में तो स्टोर किया हुआ है ट्वेल्व और नम टू में हमारा स्टोर किया हुआ है थर्टी फोर, और यहाँ पे हम बोले कि क्या नम वन मेरा नम टू के बराबर है, तो वो नहीं है, तो ये हमारा प्रिंट कर दिया फॉल्स को। क्यों? क्योंकि मेरा फॉल्स है, क्योंकि मेरा नम वन नम टू के बराबर नहीं है। बट अगर हम यहाँ पे कर देंगे num one is not equals to num two, इसका मतलब होता है नॉट इक्वल्स। तो जैसे हम इसको यहाँ पे ये ऑपरेटर देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा ट्रू को प्रिंट कर दिया। यहाँ पे हमारा ट्रू क्यों प्रिंट किया, क्योंकि नम वन का वैल्यू मेरा ट्वेल्व और नम टू का वैल्यू मेरा थर्टी फोर है, और बीच में ऑपरेटर हम दिए नॉट इक्वल्स टू। तो नॉट इक्वल्स का मतलब ही होता है क्या मेरा नम वन बराबर नहीं है नम टू का, तो हाँ नम वन नम टू का बराबर नहीं है, तो ये मेरा ट्रू रिटर्न कर दिया। उसी तरह हम यहाँ पे स्मॉलर देन यूज कर सकते हैं। तो क्या हम यहाँ पे आई थिंक इसको स्मॉलर देन बोलते हैं, तो इसको स्मॉलर देन है ग्रेटर देन बोलते हैं, तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम इसको रन करेंगे तो ये मेरा ट्रू बोल रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मेरा नम वन है, क्या मेरा नम वन स्मॉल है नम टू से, तो हाँ मेरा नम वन नम टू से स्मॉल है, तो ये मेरा ट्रू प्रिंट कर दिया। बट अगर हम यहाँ पे सिंपली इसको हम यहाँ पे ग्रेटर देन दे देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा फॉल्स को प्रिंट कर देगा। क्यों? क्योंकि क्या मेरा नम वन नम टू से बड़ा है, नहीं, ट्वेल्व थर्टी फोर से बड़ा नहीं है, तो ये हमारा सिंपली फॉल्स को प्रिंट कर दिया। तो ये हमारा यहाँ पे फॉल्स को प्रिंट कर दिया। तो ये होता है हमारा कंपैरिजन ऑपरेटर। नेक्स्ट ऑपरेटर हमारा यहाँ पे दिया हुआ है लॉजिकल ऑपरेटर। तो लॉजिकल ऑपरेटर क्या होता है, तो यहाँ पे मेरा एंड और नॉट दिया हुआ, तो इसको हम एक एग्जांपल से समझ जाएंगे। जैसे कि हम यहाँ पे क्या करते हैं, सिंपली हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं F M T dot print L N और उसमें हम कर देते हैं one is equals to equals to one, ये मेरा ट्रू है, वन मेरा वन के बराबर है, तो ये मेरा ऑब्वियसली ट्रू है। फिर हम यहाँ पे कर देते हैं कि um, इसी के अंदर हम यहाँ लिख देते हैं five is equals to equals to five, ठीक है, और बीच में हम क्या कर देते हैं, हम ये दोनों को प्रिंट कराना चाहते हैं, ठीक है। ये दोनों जो हमारा दिया हुआ है, दोनों स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट हम प्रिंट एल एन के अंदर दिए और हम चाहते हैं कि दोनों को हम चेक करना चाहते हैं कि वन मेरा वन के बराबर है और फाइव मेरा फाइव के बराबर है, उसके बाद हम इसको रन करना चाहते हैं। तो हम सिंपली यहाँ पे हमारे पास तीन ऑपरेटर का ऑप्शन आता है, एंड, लॉजिकल एंड, लॉजिकल और लॉजिकल नॉट. तो हम तीनों तीनों में ये हम दोनों में ये दोनों में से हम किसी को यूज कर सकते हैं, ठीक है।
तो हम क्या करते हैं सिंपली इसके अंदर इसके अंदर हम टाइप कर देंगे दो एंड, इसको हम बोलते हैं लॉजिकल एंड, और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये मेरा ट्रू प्रिंट कर देगा। लास्ट में ये हमारा यहाँ पे ट्रू प्रिंट हो रहा होगा। यहाँ पे ट्रू क्यों प्रिंट हो रहा है? क्योंकि वन मेरा वन के बराबर है, फाइव मेरा फाइव के बराबर है, ठीक है। बट जैसे हम स्टेटमेंट चेंज करके फाइव क्या मेरा नाइन के बराबर है कर देते हैं और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा सिंपली प्रिंट कर देगा फॉल्स। क्यों? क्योंकि वन तो मेरा वन के बराबर है बट मेरा फाइव नाइन के बराबर नहीं है। और जहाँ कहीं भी हम यहाँ पे लॉजिकल एंड ऑपरेटर का यूज करेंगे तो उसका मतलब ये होता है कि तुम जितना भी कंडीशन दो, जैसे ये हमारे यहाँ पे दो कंडीशन दिया हुआ है, वन मेरा वन के बराबर है, फाइव मेरा नाइन के बराबर है, तो ये मेरा जितना भी कंडीशन है वो मेरा सब कंडीशन ट्रू होना चाहिए। अगर मेरा एक भी गलत है तो मेरा ओवरऑल वैल्यू हम फॉल्स कर देंगे, ठीक है। बट अगर हम यहाँ पे सिंपली लॉजिकल और को यूज करते हैं, ठीक है, तो इससे हम लॉजिकल और यहाँ पे हम टाइप कर देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा ट्रू कर देगा। इसका मतलब ये होता है कि देखो मेरे पास जितना भी कंडीशन देना है दो, उसमें से सिर्फ और सिर्फ एक कंडीशन भी ट्रू हुआ तो वो मेरा ओवरऑल ट्रू हो जाएगा। तो लॉजिकल एंड का मतलब होता है जितना भी कंडीशन मेरा दिया वो मेरा सही होना चाहिए, तो मेरा सही ट्रू रिटर्न करेंगे, नहीं तो फॉल्स। लॉजिकल एंड का और का मतलब ये होता है कि मेरा कितना भी कंडीशन दो, सिर्फ और सिर्फ एक कंडीशन भी मेरा ट्रू है तो मेरा ओवरऑल ओवरऑल मेरा ट्रू रिटर्न होगा। तो ये हमारा दो हो चुका। लास्ट हम यहाँ पे करते हैं लॉजिकल नॉट को, ठीक है, एंड ठीक है। तो ये जो हमारा ऑपरेटर है इसको हम लॉजिकल एंड बोलते हैं, इसको हम लॉजिकल और बोलते हैं, इसको हम लॉजिकल नॉट बोलते हैं, ठीक है। तो लॉजिकल नॉट क्या करता है, जैसे कि हम यहाँ पे सिंपली प्रिंट हम यहाँ पे करा रहे हैं, यहाँ पे हम सिंपली फॉल्स को प्रिंट करा देते हैं। जैसे हम यहाँ पे फॉल्स को प्रिंट करा देंगे, ठीक है, अगर हम यहाँ पे सिंपली फॉल्स को प्रिंट करा देंगे तो ये मेरा फॉल्स को यहाँ पे प्रिंट करा, ठीक है। बट अगर हम जैसे ही फॉल्स से पहले ये हम एक्सक्लेमेशन मार्क देंगे, जिसको हम प्रोग्रामिंग में लॉजिकल नॉट बोलते हैं, वो दे देंगे और उसके बाद हम इसको प्रिंट कराएंगे तो ये मेरा वैल्यू को चेंज करके ट्रू कर देगा। पहले ये मेरा यहाँ पे फॉल्स को प्रिंट करा था बट ये अब मेरा ट्रू को प्रिंट करा। तो अगर हम चाहते हैं कि वैल्यू को चेंज कराना, मतलब कि हम चाहते हैं कि ट्रू को फॉल्स बनाना और फॉल्स को ट्रू बनाना, वैल्यू को बदल देना, ट्रू को फॉल्स, फॉल्स को ट्रू, तो हम यूज करेंगे लॉजिकल नॉट का। तो हम यहाँ पे ऑपरेटर भी हमारा क्लियर हो चुका है। तो अब हम देखने वाले हैं कि एरे क्या होता है, ठीक है। तो एरे के लिए यहाँ पे हमारा नोट्स में दिया हुआ है एरे, तो हम क्या करते हैं सिंपली टाइप कर देते हैं, एक न्यू फाइल यहाँ पे हम बना देते हैं six underscore array dot go, ठीक है। तो ये हम यहाँ पे एरे के लिए बना दिए और यहाँ पे हम क्या करेंगे सिंपली इसको कंट्रोल ए करके कॉपी कर लेंगे और सिंपली हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और जो लास्ट का कोड लिखा हुआ इस कोड को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो इस कोड को हम यहाँ से सिंपली डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि एरे क्या होता है। जैसे कि हम वेरिएबल बनाते हैं वेर, ठीक है, वेर A equals to twelve, ठीक है। और उसके बाद सिंपली हम क्या करें, सिंपली हम इसको यहाँ से प्रिंट करा दे रहे हैं, प्रिंट एल यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं और उसके अंदर ए टाइप कर देंगे और सिंपली हम यहाँ से सेमी कोलन दे देंगे और उसके बाद हम यहाँ से इसको रन करेंगे। तो क्योंकि मेरा वेर ए में ट्वेल्व स्टोर किया हुआ है तो ये मेरा सिंपली वैल्यू को प्रिंट कर देगा जो कि मेरा ट्वेल्व है, तो ये मेरा यहाँ पे ट्वेल्व को प्रिंट कर दिया, ठीक है। बट यहाँ पे नोट्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पे मेरा दिया हुआ है error use to store multiple values, ठीक है। और यहाँ पे ये मेरा स्ट्रिंग भी दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे कि अगर ये एक वैल्यू दिया हुआ है, एक वेरिएबल में एक वैल्यू को स्टोर किया, अगर हम चाहते हैं कि हम इसमें एक और वैल्यू स्टोर करें तो ये मेरा एरर थ्रो कर रहा है, ठीक है। तो अगर हम चाहते हैं कि एक वेरिएबल में एक से ज़्यादा वैल्यू स्टोर करना तो हम यूज करेंगे एरे को। तो एरे को हम कैसे यूज करते हैं, सिंपली हम क्या करेंगे कि नॉर्मल सा वेरिएबल बनाते हैं, वेर लिखेंगे, वेर बी इक्वल्स टू, यहाँ पे सिंटैक्स दिया हुआ है, यहाँ पे सिंटैक्स में देखो क्या क्या, वेर नेम या इक्वल्स देने के बाद उसका यहाँ पे साइज मेंशन कर दिया, टाइप मेंशन कर दिया। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, यहाँ पे कौन सा कर्ली ब्रैकेट यूज किया हुआ है, यहाँ पे हमारा स्क्वायर ब्रैकेट यूज किया, तो यहाँ पे हम इसका साइज दे देंगे। हम चाहते हैं इसमें हम पांच वैल्यू स्टोर करना, तो फाइव यहाँ पे हम टाइप कर देंगे। हम चाहते हैं कि इंटीजर टाइप का होना चाहिए तो इंट लिख देंगे। फिर यहाँ पे हम यहाँ पे ये ब्रैकेट देंगे और यहाँ पे सिंपली हम पांच गो वैल्यू को स्टोर कर देंगे। तो हम यहाँ पे one comma two comma three comma four comma five यहाँ पे दे देंगे। और सिंपली हम क्या करेंगे कि ये हमारा नीचे जा रहा है, इसको हम यहाँ पे ले आते हैं और simply F M T F M T dot print L हम यहाँ पे कर देंगे और यहाँ पे हम बी को सिंपली टाइप कर देंगे। और उसके बाद पहले वाला को हम कमेंट कर देते हैं, यहाँ पे शॉर्टकट जो भी पोर्शन को हमको कमेंट करना उसको सिलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल स्लैश देंगे तो वो हमारा कमेंट हो जाएगा, ठीक है। और सेम वही शॉर्टकट को यूज करेंगे, रिपीट करेंगे तो वो हमारा अनकमेंट हो जाएगा। तो सिंपली हम इसको कमेंट यहाँ से कर देते हैं और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये मेरा one two three four five पांच वैल्यूज को प्रिंट कर दे रहा है, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, ये हमारा सिंगल वैल्यू वेरिएबल में हमारा एक ही वेरिएबल है जिसका नाम बी और उसमें हमारा मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर कर दे रहा है। इसमें हम क्या करें, नॉर्मल सा वेरिएबल बना रहे, ब्रैकेट के बाद हम वहाँ पे उसका साइज मेंशन कर दे रहे, फिर हम वहाँ पे उसका टाइप मेंशन कर दे रहे हैं, फिर यहाँ पे दूसरा ब्रैकेट देके उसके अंदर हम वैल्यू को प्रिंट करा दे रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम वैल्यूज को प्रिंट करा सकते हैं। बट यहाँ पे हम क्या करें, यहाँ पे हम साइज मेंशन कर दे रहे हैं, बट हम चाहते हैं कि हम इससे बहुत बहुत बड़ा साइज का बहुत सारा वैल्यू स्टोर करें और हम उसका साइज भी मेंशन नहीं करना चाहते। तो हम कैसे बनाएंगे, सिंपली हम क्या करेंगे, इसको हम रेप्लिकेट करते हैं, इसका नाम चेंज करके बी वन यहाँ पे हम कर देते हैं और यहाँ पे जो हमारा दिया हुआ है इसका फाइव साइज को हटा के डॉट यहाँ पे हम सिंपली दे देंगे दो डॉट, यहाँ पे नोट्स में भी हमारा तीन डॉट दिया हो तो सिंपली यहाँ पे तीन डॉट दे देंगे, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ पे कितना भी चाहे वैल्यू को हम यहाँ पे सिंपली रैंडम तरह से कितना भी वैल्यू को हम स्टोर कर सकते हैं। और सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको प्रिंट करा के देखते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली यहाँ से हम इसको टाइप करेंगे तो ये मेरा पहला one two three four five को प्रिंट कर देगा। फिर उसके बाद ये मेरा बहुत बड़ा वाला एरे को प्रिंट कर देगा। तो दूसरा हम क्या करें, सिंपली हम यहाँ पे साइज नहीं देने के अलावा यहाँ पे तीन डॉट दे रहे हैं। तीन डॉट देने से क्या करा है कि वो मेरा बहुत, इसमें हम एक्सेस दे देते हैं एरे को कि हम जितना भी वैल्यू देंगे उतना तुम वैल्यू को स्टोर कर लेना, और यहाँ पे हम उसका टाइप दे दे रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम किसी भी वेरिएबल को बना सकते हैं। और यहाँ पे ये दिया हुआ कि हम किसी तरह किसी एक पार्ट को हम एक्सेस करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि हम चाहते हैं कि ये जो हमारा एक एरे दिया हुआ है इसका हम पहला एलिमेंट का एक्सेस करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल हमारे पास पांच एलिमेंट है, one two three four five. तो हमारे पास यहाँ पे पांच एलिमेंट है। तो हम चाहते हैं कि हम यहाँ पे एक एलिमेंट एक्सेस करें, तो हम यहाँ पे इंडेक्सिंग का ध्यान देना पड़ता है। इंडेक्सिंग क्या होता है, उस एलिमेंट का पोजीशन, उस एलिमेंट का पोजीशन को हम बोलते हैं इंडेक्सिंग। जैसे कि यहाँ पे हमारे दिया one two three four five, तो यहाँ पे हमारा एलिमेंट का इंडेक्सिंग कैसे स्टार्ट होगा, जो पहला एलिमेंट है उसका जीरो इंडेक्सिंग होगा, मतलब कि पोजीशन जीरो पोजीशन पे। सेकंड एलिमेंट वो हमारा फर्स्ट पोजीशन पे, ये हमारा बाय रूल होता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सिंपली हमको इंडेक्सिंग देना, ये हमारा जीरो इंडेक्स पे, ये हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे। तो हम चाहते हैं कि टू को प्रिंट करना, ये हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे, तो हम सिंपली क्या करेंगे, इसको रेप्लिकेट कर लेते हैं, उस वेरिएबल का नाम देंगे, स्क्वायर ब्रैकेट देंगे। हम चाहते हैं टू को प्रिंट करना, तो टू हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे, तो वहाँ पे वन टाइप कर देंगे और सिंपली यहाँ पे नहीं, हम यहाँ पे जो ब्रैकेट दिए इसमें वन टाइप कर देंगे और सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा टू जो लास्ट में आ रहा है ये हमारा टू को प्रिंट कर देगा। अगर हम चाहते हैं फाइव को प्रिंट करना तो ये हमारा किस इंडेक्स पे, ये हमारा जीरो पे है, ये हमारा वन पे है, टू है, थ्री है, फोर्थ इंडेक्स पे। तो सिंपली हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे फोर टाइप कर देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा फाइव को प्रिंट कर देगा। तो इस तरह से हम किसी एक पार्ट को भी एक्सेस कर सकते हैं एरे का golang में। तो ये होता है हमारा एरे। तो अब हमारा यहाँ पे एरे खत्म हो गया। तो अब हमारा यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक हमारा यहाँ पे दिया हुआ है कंडीशंस, ठीक है। तो यहाँ पे देखो नोट्स में दिया हुआ कंडीशन। तो condition statement are used to perform different action based on different condition. और यहाँ पे तीन तरह का हमारे पास कंडीशन होता है, if else, else if switch. तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे एक न्यू फाइल बना लेते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सिंपली हम टाइप कर देंगे seven underscore C one dot G O और इंटर कर देंगे तो ये हमारे एक न्यू फाइल बन जाएगा। तो अब हमको करना ये है कि सिंपली हम यहाँ पे आ, क्या करते हैं कि हम यहाँ पे सिंपली पैकेज मेन करके हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं पैकेज मेन, फिर यहाँ पे हम लिख देते हैं इंपोर्ट। इंपोर्ट लिखने के बाद हम सिंपली यहाँ पे लिख देते हैं F M T. F M T के बाद हम क्या करेंगे कि सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे एफ मेन यहाँ पे हम सिंपली हम टाइप कर देंगे और इंटर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखो हमारे पास पास नोट्स में यहाँ पे लिखा हुआ है कि कंडीशन, तो कंडीशन तीन तरह का होता है। ये कंडीशन क्या होता है, जब भी हमको कंप्यूटर से खुद से डिसीजन ले, लेने के लिए होना होता है तब हम बोलते हैं कि कंडीशंस का यूज करो। मतलब कि अगर मेरे पास दो स्टेटमेंट, अगर हमारे पास एक स्टेटमेंट है तो स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो सकता है या तो वो स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो सकता है। तो उस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जब कंप्यूटर हमारा डिसीजन ले तो उसको हम बोलते हैं कंडीशन। तो हमको याद ये रखना है, दो, दो बात हमको यहाँ पे याद रखना है कि इफ का मतलब होता है हमारा ट्रू और कंट्रोल जी, फिर यहाँ पे हमारा एल्स का, यहाँ पे सिंपली हम लिखते हैं एल्स, और एल्स का मतलब होता है हमारा फॉल्स, ठीक है। तो हमको बस दो चीज याद रखना है कि हम, हमको बस इतना याद रखना है कि इफ का मतलब होता है ट्रू और एल्स का मतलब याद रखना है कि वो होता है फॉल्स, ठीक है। तो देखो हम कैसा अब इसको समझते हैं। तो सिंपली हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे var, var num, var num equals to हम सिंपली यहाँ पे टाइप कर देंगे टेन, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे इफ, इफ के बाद हम सिंपली यहाँ पे ये करेंगे कि यहाँ पे लिख देंगे एक ब्रैकेट देंगे, फिर यहाँ पे लिख देंगे num, num is equals to equals to ten, और उसको क्या करेंगे यहाँ पे हम ब्रैकेट देंगे और यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे F M T dot print, print L लिख देंगे और यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे ट्रू। और उसके बाद क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे जहाँ पे इफ का ब्रैकेट क्लोज और वहाँ पे सिंपली एल्स लिखेंगे, सेम ये ब्रैकेट देंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे F M T dot print L N, उसमें हम लिख देंगे नो, ठीक है। सिंपली हम यहाँ पे नो लिख देंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको हम रन कर देंगे तो ये हमारा यहाँ पे ट्रू को प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ट्रू को यहाँ से हटा के सिंपल हम यहाँ पे यस कर देते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, फिर से हम यहाँ से रन करेंगे तो यहाँ पे भी ये हमारा यस को ही प्रिंट करेगा। तो यहाँ पे ये देखो यस को प्रिंट कर दिया। तो एक बात हमको ये ध्यान देना है, जैसे कि हम लास्ट टाइम से पहले का कोई भी फाइल ओपन करें तो वहाँ पे ये देख रहे थे कि हम सब जगह एक सेमी कोलन दे दे रहे थे, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं होता। जैसे हम यहाँ पे कहीं भी सेमी कोलन नहीं दिए तो ये इंपॉर्टेंट है नहीं होता। अगर हमको अ, क्या करना है कि गो में अगर हम सेमी कोलन लगाएंगे, जैसे हम यहाँ पे सेमी कोलन लगाए हैं तो ये तो हमारा आराम से रन हो जा रहा है, बट अगर हम यहाँ पे सेमी कोलन नहीं लगाएंगे, जैसे हम यहाँ पे कहीं भी सेमी कोलन नहीं लगा रहे तो क्या होगा, वो हमारा कोई भी किसी भी तरह का एरर थ्रू नहीं करेगा। तो हम ये हम पे डिपेंड करता है कि हम सेमी कोलन लगाना चाहते हैं कि नहीं। अब से हम यहाँ पे सेमी कोलन यूज नहीं करेंगे, ठीक है। सेमी कोलन लगाएंगे तो भी कोई एरर नहीं आएगा और सेमी कोलन नहीं भी लगाएंगे तो भी कोई एरर नहीं आएगा। तो अब हम समझते हैं कि इफ एल्स क्या होता है। यहाँ पे ये हमारा यस क्यों रिटर्न करा, क्योंकि इससे पहले हम डिस्कस किए थे कि इफ का मतलब होता है ट्रू और एल्स का मतलब फॉल्स। इसको हम इसी तरह याद करने के लिए लिखे हैं।
तो यहाँ पे देखो, इसे और हम डिस्कस किए थे कि कंडीशन हमारा कोई भी एक स्टेटमेंट पर रन होता है, ठीक है, कोई भी स्टेटमेंट हम, हमारा कंडीशन रन होता है। तो जैसे ये जो मेरा वेरिएबल है, इसमें हम क्या बोले कि मेरा जो नम है वो एक वेरिएबल है जिसका वैल्यू टेन है, ठीक है। और इफ हम लिख रहे हैं कि क्या मेरा नम टेन के बराबर है, तो ten is equals to equals to ten, तो यहाँ पे यस है, ये हमारा ट्रू है। तो जैसे ये मेरा स्टेटमेंट ट्रू होता है तो ये सिंपली क्या करता है, इफ वाला ब्लॉक के अंदर आता है और इफ के अंदर जो भी कुछ लिखा उसको रन कर देता है। तो सिंपली ये जब स्टेटमेंट हमारा ट्रू है तो सिंपली हमारा यहाँ पे यस प्रिंट कर देता। और अगर यहाँ पे सिंपली हम क्या कर देते, num is equals to equals to two कर देते और उसके बाद हम इसको रन करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे नो को प्रिंट कर देगा। तो यहाँ पे ये हमारा सिंपली नो को ये हमारा पे प्रिंट कर दिया। क्यों? क्योंकि जैसे ये जो मेरा स्टेटमेंट है, इफ वाला स्टेटमेंट मेरा रॉन्ग हो गया, तो क्या होगा, अब इफ का जो भी कोड लिखा उसको रन नहीं करेगा, एल्स में आएगा और एल्स ब्लॉक में जो भी कोड लिखा हुआ है उसको रन कर देगा। तो ठीक, इसमें ध्यान ये देना कि ये जो हमारा एल्स है, एल्स को हम क्या करेंगे, नीचे हम नहीं लिखेंगे, जो हमारा जहाँ पे हमारा इफ का ब्रैकेट खत्म हो रहा है, बंद हो रहा है, वहीं पे हम सिंपली एल्स लिखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इफ एल्स हो गया। फिर नेक्स्ट टॉपिक हमारा यहाँ पे दिया हुआ है, नेक्स्ट टाइप दिया हुआ है कंडीशन का एल्स इफ। तो इफ एल्स और एल्स इफ में क्या डिफरेंस होता है? एल्स इफ में, इफ एल्स में क्या होता है कि हम सिर्फ और सिर्फ एक कंडीशन को ही हम सिंपली यहाँ पे चेक कर पाते। तो अगर हम चाहते हैं कि मल्टीपल कंडीशन को चेक करना इफ एल्स में, तो सिंपली क्या करते, एल्स एल्स के बाद हम यहाँ पे इफ लिख देंगे और सिंपली हम यहाँ पे एक ब्रैकेट दे देंगे और यहाँ पे हम इजीली कोई भी कंडीशन चेक कर सकते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पे कर देंगे num is equals to equals to ten, ठीक है। और उसके बाद अगर अब हम यहाँ पे रन करेंगे तो भी ये हमारा यहाँ पे नो को ही प्रिंट कर देगा। क्यों? देखो यहाँ पे ये हमारा नो को ही प्रिंट करा है, इसलिए करा क्योंकि फर्स्ट में जो हमारा इफ है उसका तो कंडीशन रॉन्ग हो गया, बट नीचे आया तो नीचे में जो हमारा कंडीशन मिला ये तो हमारा इसका ट्रू हो गया। तो जैसे ही मेरा ये कंडीशन ट्रू हुआ तो जो मेरा एल्स इफ वाला ब्लॉक है उसमें ये रन कर देगा। और उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे चाहे तो ऑप्शनल एल्स भी लिख सकते हैं और F M T dot print L N करके हम यहाँ पे कोई भी एक रैंडम सा टेक्स्ट भी टाइप कर सकते हैं और उसके बाद ही रन करेंगे तो ये हमारा सिंपली नो को ही प्रिंट करेगा जैसे ये करा। बट अगर हम इसका भी कंडीशन रॉन्ग कर दे, ठीक है, और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा ये रैंडम सा जो भी टेक्स्ट ये जो हमारा स्ट्रिंग है उसको प्रिंट कर देगा। तो ये होता है हमें हमारा होता है एल्स इफ। तो यहाँ पे थर्ड और लास्ट टाइप यहाँ पे दिया हुआ है स्विच, ठीक है, थर्ड और लास्ट यहाँ पे हमारा दिया हुआ है स्विच। तो स्विच क्या होता है, तो सिंपली हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इसको हम कमेंट कर दें जो भी हम यहाँ पे कोड लिखे थे, और बस वेयर को रहने देते। हम यहाँ पे करेंगे ये कि सिंपली हम यहाँ पे लिखेंगे स्विच। स्विच लिखने के बाद हम ये हम एक वेरिएबल के लिए रन करते हैं, तो हम जिस भी वेरिएबल के लिए हम रन करते हैं उस वेरिएबल का नाम हम यहाँ पे टाइप कर देंगे और सिंपली एक ब्रैकेट देंगे और इस तरह यहाँ पे एंटर कर देंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम केस कंपेयर करते हैं। तो जैसे कि हमारे पास ये नंबर टेन है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सिंपली लिख देंगे केस।
केस लिखने के बाद स्पेस देने के बाद वन दे देंगे, जिसको हम कंपेयर कराना चाहते हैं। तो हम वन कंपेयर कराना चाहते हैं वन दे देंगे, यहाँ पे कोलन देंगे, सेमी कोलन, कोलन देंगे, कोलन। उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे टाइप कर देंगे F M T dot print L N, ठीक है, F M T dot print L N दे देंगे और यहाँ पे हम सिंपली हम लिख देंगे वन। और उसके बाद क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे केस, और केस टू लिख देंगे और उसके बाद हम यहाँ पे सिंपली टाइप कर देंगे F M T dot print L N में हम यहाँ पे सिंपली टाइप कर देंगे टू, और टू यहाँ पे हमको टाइप करना और ये हमको सेमी कोलन कोलन हटाना है और यहाँ पे हमको सिंपली सेमी कोलन दे देना है। और हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे लिख देंगे केस, और यहाँ पे सिंपली टेन दे देते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, सिंपली इसको हम सिंपली प्रिंट एल एन करा देते हैं। तो यहाँ पे हम यही कोड सेम लिखेंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे टेन। और हम क्या करेंगे, लास्ट में हम यहाँ पे लिख देंगे डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट लिखने के बाद हम यहाँ पे प्रिंट एल एन करा देंगे, F M T dot print L N में हम यहाँ पे सिंपली लिख देंगे डिफ़ॉल्ट। और अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से रन कर देंगे। तो इसको हम जैसे यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा टी ई एन जो हमारा टेक्स्ट में टेन लिखा हुआ उसको प्रिंट कर देगा। तो यहाँ पे एक काम कैसे करें, तो हम क्या करते, सिंपली इसको एक बार रेप्लिकेट करते, एक को कमेंट करते और दूसरा को हम यहाँ पे ले आते, ठीक है, और हम इसको ऊपर ले आते। अब अब हम क्या करते, सिंपली अब एक बार और इसको हम यहाँ से रन करके देखते, अगर एरर नहीं थ्रो किया तो हमारा सब करेक्ट होगा। तो ये हमारा टेन आ गया। तो ये काम कैसे करा, सबसे पहले हम एक वेरिएबल बना, ठीक है, सबसे पहले हम यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं जिसमें कि हम क्या करते हैं, सिंपली टेन वैल्यू स्टोर कर देते हैं। और उसके बाद हम क्या करते हैं कि हम वहाँ पे एक स्विच वेरिएबल रन करते हैं, ठीक है। स्विच क्या होता है, अगर हमको किसी भी वेरिएबल के लिए भी मल्टीपल कंडीशन चेक करना है, मतलब मल्टीपल वैल्यू चेक करना है कि कंपेयर करना है किसी भी एक वेरिएबल से, अगर हमको मल्टीपल वैल्यूज को कंपेयर करना है तो हम सिंपली यूज करेंगे स्विच को। स्विच में क्या करते हैं, सबसे पहले स्विच लिखते हैं, उस वेरिएबल का नाम लिखते हैं और नीचे हम केस देते हैं। जैसे केस में हम वन दिए तो जैसे ये रन होगा तो ये हमारा इस वेरिएबल के लिए रन हो रहा है, तो ये नीचे आएगा। तो सबसे पहले जो वन है वन को टेन से कंपेयर करेगा, क्या मेरा वन टेन के बराबर है, नहीं, तो ये नीचे आएगा केस टू में, तो टू को क्या करें, यहाँ टू को भी यहाँ फिर टेन से कंपेयर करेगा तो ये हमारा उसके बराबर नहीं है। फिर नीचे आएगा टेन, तो यहाँ पे टेन को इस टेन से कंपेयर करेगा तो ये हो गया हमारा सही। तो क्या करेगा, इस कंडीशन को प्रिंट कर देगा, ठीक है। बट अगर हम यहाँ पे कोई भी कंडीशन दे जो कि हमारा टेन के बराबर नहीं है और उसके बाद सिंपली हम रन करेंगे तो ये हमारा डिफॉल्ट को यहाँ पे प्रिंट कर देगा। तो यहाँ पे ये हो रहा है कि अगर मेरा कोई भी कंडीशन मैच नहीं करेगा तो वो सिंपली डिफॉल्ट में आके वो हमारा उसको रन कर देगा। बस हमको यहाँ पे यही ध्यान देना है कि अगर हम यहाँ पे टेन दिए हैं तो यहाँ पे हम जो भी केस के बाद जो भी हम कोड लिखेंगे उसको हम कंपेयर कराने के लिए लिखेंगे। अगर ये हमारा टेन है तो यहाँ पे हम वन लिखे, टू लिखे, हम यहाँ पे कुछ कंडीशन को चेक कराना चाहते थे। अगर ये जो मेरा वेरिएबल है वो मेरा वन के बराबर होगा तो ये प्रिंट कर देना, टू के बराबर होगा तो ये प्रिंट कर देना और इसके बराबर होगा तो ये प्रिंट कर देना। अगर किसी के भी वैल्यू के बराबर नहीं होगा तो सिंपली इसको प्रिंट कर देना। तो इस तरह से हम यूज करते हैं स्विच को।
तो हम देखते हुए कंडीशंस क्या होता है, अगर हमको किसी भी कोड से अपने आप उसका डिसीजन लेना है स्टेटमेंट के हिसाब से, तो हम सिंपली कंडीशन यूज करेंगे। कंडीशन तीन तरह का होता है, if else, else if, switch case, ठीक है, इसको स्विच केस बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा यहाँ पे दिया हुआ है, तो हमारा हो गया है इफ एल्स। तो नेक्स्ट टॉपिक ये हमारा यहाँ पे दिया हुआ है लूप्स। तो अब हम देखते हैं कि हम लूप्स को कैसे यूज करेंगे। तो यहाँ पे लूप दिया हुआ, तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करते, एक न्यू फाइल बनाते eight underscore loop dot go, ठीक है, और इंटर कर देते। और उसका सिंपली हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे फिर से कोड जनरेट कर लेते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे फाइल ओपन करते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं पैकेज, यहाँ पे लिख सिंपली हम लिख देंगे पैकेज, पैकेज मेन, और उसके बाद हम यहाँ पे लिख देंगे import import F M T. F M T लिखने के बाद हम यहाँ पे सिंपली एफ मेन टाइप कर देंगे। एफ मेन जैसे ही टाइप करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे एक इंटेलिजेंस आएगा और फिर यहाँ पे इंटर कर देंगे तो ये हमारा मेन फंक्शन बन गया। अब हम क्या कर सकते हैं, अगर हम चाहते कि कुछ नंबर्स को जनरेट कराना, हम चाहते हैं एक से लेकर के सौ तक नंबर्स को जनरेट कराना, हम चाहते हैं कि नंबर एक से लेकर के सौ तक नंबर को प्रिंट कर दे, तो हम क्या यूज करेंगे, लूप। क्योंकि अगर हम directly simply F M T dot print L N हम लिखेंगे और उसके अंदर सिंपली वन देंगे और उसके बाद रन करेंगे तो हमको इस तरह से कोड सौ बार लिखना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, सिंपली हम एक शॉर्टकट का यूज करेंगे, उसको बोलते हैं लूप। लूप का हेल्प से हम बहुत सारे नंबर्स को बहुत जल्दी जनरेट कर सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे फॉर। फॉर लिखने के बाद हम सिंपली क्या कर देंगे, आई दे देते हैं और आई के बाद हम एक इन्फर्ड यहाँ पे दे देंगे और उसका वैल्यू हम सेट जीरो कर देंगे, क्योंकि हम जीरो से लेकर के हंड्रेड तक नंबर जनरेट कराना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पे जीरो कर देंगे, एक यहाँ पे हम सेमी कोलन देंगे, यहाँ पे हमको सेमी कोलन देना पड़ेगा। फिर हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा I is smaller than equals to hundred. फिर हमको यहाँ पे एक सेमी कोलन देना पड़ेगा और उसके बाद हम यहाँ पे लिख देंगे आई प्लस प्लस और सिंपली एक नॉर्मल सा ब्रैकेट देंगे। फिर यहाँ पे हम सिंपली लिखेंगे F M T dot print L N. Print L N के अंदर हम सिंपली आई लिख देंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, कोड को अब यहाँ से हम इसको रन करके देखते हैं। तो इसको हम जैसे ही रन करेंगे ये हमारा जीरो से लेकर के हंड्रेड तक नंबर्स को जनरेट कर देगा। तो यहाँ पे देखो ये हमारा जीरो पहले प्रिंट किया और जीरो से लेकर के लास्ट ये हमारा हंड्रेड तक नंबर्स को प्रिंट कर दिया। तो ये क्या हो रहा है, ये हमारा एक शॉर्टकट है नंबर्स को जनरेट कराने के लिए। तो लूप को, लूप का हेल्प से हम किसी भी नंबर को जनरेट करा सकते हैं, कितना से भी कहाँ तक। तो golang में सिर्फ एक तरह का लूप ही सपोर्ट करता है, वो होता है फॉर लूप। तो इसका सिंटैक्स क्या होता है, सबसे पहले हम फॉर लिखते हैं, फिर हम जैसा नॉर्मल सा वेरिएबल बनाते हैं उस तरह इसका वेरिएबल बनाते हैं, एक तरह से हम फॉर का नेमिंग कर देते हैं। फिर हम यहाँ पे इन्वर्ट इन्फर्ड करके हम जिस नंबर को पहले सबसे पहले प्रिंट कराना चाहते हैं इस वेरिएबल में हम स्टोर करा के सेमी कोलन दे देते हैं। फिर हम यहाँ पे कंडीशन देते हैं कि क्या ये मेरा जो मेरा वाई आई है वो मेरा हंड्रेड से छोटा या हंड्रेड के बराबर है, और उसके बाद हम यहाँ पे आई को इंक्रीमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो जब भी मेरा ये जो है ना, जब भी मेरा ये कंडीशन ट्रू रहेगा तब तक ये मेरा लूप रन होते रहेगा। जैसे कि अभी तो मेरा, जैसे हम इसको रन किए तो सबसे पहले रन हुआ, तो रन हुआ तो मेरा आई का वैल्यू जीरो है, ठीक है। तो आई का वैल्यू जीरो है, फिर यहाँ पे ये गया, फिर यहाँ पे ये चेक करता कि क्या मेरा कहाँ तक हमको प्रिंट करना। तो यहाँ पे कंडीशन दिया I is smaller than equals to hundred, तो जैसे यहाँ पे मेरा आई का वैल्यू जीरो, तो यहाँ पे आई का मतलब जीरो, तो जीरो क्या हंड्रेड से छोटा है या हंड्रेड के बराबर है, ये कंडीशन मेरा ट्रू होता है। फिर यहाँ पे गया, फिर ये हम क्या किया कि इसको ये सिंपली प्रिंट कर दिया, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आया तो ये, फिर उसके बाद ये यहाँ पे आया, यहाँ पे जीरो में एक और ऐड नंबर कर दिया। इसका मतलब होता है ऐड कर देना, ये होता है हमारा इंक्रीमेंट। तो कहीं भी हम वेरिएबल के बाद ए प्लस प्लस कर देंगे तो उसका मतलब होता है उस वेरिएबल में वन जोड़ देना। तो फिर ये हमारा यहाँ पे आया, फिर अब ये वेरिएबल हमारा वन हो चुका है, तो यहाँ पे वन आया तो ये हमारा वन हंड्रेड से छोटा कंडीशन ट्रू होता है, नीचे गया प्रिंट किया, फिर ये हमारा उसको प्रिंट करने के बाद यहाँ पे आया तो यहाँ पे ये हमारा वन जो था उसको टू कर दिया। फिर इस तरह करते करते एक टाइम ये हमारा वेरिएबल आई जो हंड्रेड हो गया, तो हंड्रेड मान के चलते ही हंड्रेड हो गया। तो यहाँ पे आया ये हमारा हंड्रेड को चेक किया, ये हमारा ट्रू है, तो नीचे आके यहाँ पे हंड्रेड को प्रिंट किया। फिर यहाँ पे ये गया तो ये हमारा हंड्रेड को हंड्रेड एंड वन बना दिया। फिर यहाँ पे क्या गया हंड्रेड एंड वन हो गया, तो यहाँ पे आया तो ये कंडीशन मेरा रॉन्ग हो गया। तो जैसे ही कंडीशन मेरा रॉन्ग होगा तो ये मेरा हंड्रेड एंड वन को प्रिंट नहीं करेगा। तो इस तरह से हम लूप्स को यूज करते हैं प्रोग्रामिंग में। लूप का हेल्प से हम बहुत सारे नंबर्स को जनरेट करा सकते हैं बहुत कम टाइम में। तो ये हमारा लूप हो गया। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे दिया हुआ है वो है हमारा फंक्शंस, और ये हमारा लास्ट टॉपिक है। तो यहाँ पे देखो फंक्शंस हम कैसे बनाते हैं। तो सिंपली क्या करते हैं, एक न्यू फाइल बनाते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली टाइप करें nine underscore func dot go और इंटर कर देंगे और ये हमारा एक न्यू फंक्शन के लिए बन जाएगा। तो सिंपली हम क्या करते हैं, सिंपली यहाँ पे वही कोड लिखते हैं, पैकेज, पैकेज मेन लिखेंगे। फिर यहाँ पे सिंपली हम लिख देंगे import, import F M T, import F M T के बाद हम यहाँ पे लिख देंगे एफ मेन, एफ मेन यहाँ पे लिखने के बाद हम क्या करेंगे, इंटर कर देंगे। तो ये हमारा ये हो गया। तो देखो जैसे कि हम क्या करते हैं, हम चाहते हैं हमको एक काम करें, जैसे कि हम एक हम सिंपली हम क्या करें कि दो नंबर्स को हम ऐड करें, ठीक है। हम एक कोड लिख रहे हैं जो कि हमारा दो नंबर्स को ऐड करें और वो बहुत बार हम ऐड करें, मतलब कि हम एक प्रोग्राम में 10 से 15 बार दो नंबर्स को ऐड करें। तो अगर हमको दो नंबर्स को बार बार ऐड करना होगा तो हम क्या करेंगे, सिंपली प्रिंट एलन में हम कोई भी इस तरह से नंबर दे देंगे और उसको हम यहाँ पे ऐड करा देंगे और उसके बाद हम इसको यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे सिंपली 46 को प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो क्या करें कि हम बार बार क्या करें, हमको कुछ ऐड कराना, ठीक है। तो हम बार बार हम इतना बार इस तरह कोड लिख रहे हैं और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करा रहे हैं। तो ये हमारा क्या कर रहा है कि ये हमारा बार बार उसका कैलकुलेट करने के बाद 46 46 बार बार प्रिंट कर दे रहा है, जैसे कि ये कोड हमारा यहाँ पे अभी कर दे रहा है 46 46 कर रहा है, ठीक है। तो हम बार बार ये कोड नहीं लिखना चाहते इतना लंबा, तो अगर हमको टाइम बचाना है, ठीक है, तो हम यूज करेंगे फंक्शन। फंक्शन क्या होता है, फंक्शन में हम एक इनपुट देते हैं और उसके बदले हम आउटपुट उससे लेते हैं, ठीक है। तो हम सिंपली फंक्शन बनाने के लिए क्या करेंगे, सिंपली एफ यू एन सी लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम उस फंक्शन का नेम यहाँ पे हम डिक्लेयर कर देंगे और उसका पैरेंथेसिस देंगे और यहाँ पे हम नॉर्मल ब्रैकेट देंगे। और अब हम क्या करेंगे कि सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे F M T, F M T dot print L N हम यहाँ पे लिख देंगे और उसमें हम सिंपली लिख देंगे हेलो। यहाँ पे सिंपली हम क्या कर देंगे, हेलो लिख देंगे। हेलो लिखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ऐड लिखेंगे और यहाँ पे एक ब्रैकेट दे देंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इस ब्रैकेट को रेप्लिकेट कर देंगे चार या पांच बार। और जितना ये रैंडमली हम कितना बार इसको रेप्लिकेट कर सकते हैं, एक बार भी करेंगे तो एरर नहीं थ्रो करेगा। तो इसको हम सिंपली क्या करेंगे, इतना बार इसको हम यहाँ से ऐड लिखेंगे और यहाँ पे हम सिंपली ब्रैकेट दे देंगे। तो हम जितना बार भी इस ऐड को लिख रहे हैं उतना बार ये हमारा हेलो को प्रिंट करा, ठीक है। तो ये क्या करें, यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे एक न्यू फंक्शन बना रहे हैं और यहाँ पे उस फंक्शन को हम कॉल करते हैं। फंक्शन में दो चीज होता है, पहला फंक्शन का क्रिएशन, जो हम यहाँ पे फंक्शन क्रिएट करें, और उसके बाद मेन फंक्शन में ये जो हमारा मेन ये जो हमारा मेन इसके अंदर हम उस फंक्शन को कॉल करना। तो यहाँ से हम इसको कॉल करें और यहाँ से हम इसको क्रिएट करें, ठीक है। तो अगर हम चाहते हैं तो ये क्या करें, हम यहाँ पे सिंपली हेलो लिख दिया, ठीक है। हम यहाँ पे कुछ नेम चेंज करेंगे, जैसे कि हेलो अभिषेक यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा हेलो को प्रिंट करा वो हमारा यहाँ पे हेलो अभिषेक को यहाँ पे ये प्रिंट कर देगा इस तरह। तो ये कर क्या रहा है, हम यहाँ पे सिंपली क्या किए हैं कि हम यहाँ पे फंक्शन बनाए, ठीक है, उसका नाम हम ऐड रख दिए, ऐड रख दिया एक फंक्शन का नाम, और यहाँ पे हम दो पैरेंथेसिस दिए। तो पैरेंथेसिस का मतलब होता है फंक्शन बनाना, ठीक है। और उसके बाद हम यहाँ पे सिंपली कोड लिख दिए और जितना बार हम उस फंक्शन का नाम देने के बाद दो पैरेंथेसिस देंगे तो उस फंक्शन को ये रन कर देगा और उस फंक्शन को रन करने के बाद जो उसमें कोड लिखा हुआ उसको यहाँ पे सिंपली रन कर देगा। तो यहाँ पे हम यहाँ पे सिंपली प्रिंट करा रहे हैं हेलो वर्ल्ड को। तो हम यहाँ पे जितना बार इसको प्रिंट कर रन करेंगे उतना बार, जितना यहाँ पे हम इसको क्या करें, कॉल करें, मतलब कि रन कराएं। तो जितना बार हम इसको यहाँ पे कॉल कराएंगे, जैसे इसको हम यहाँ पे सिंपली कमेंट कर देंगे और उसके बाद भी रन करेंगे तो ये हमारा सिंपली एक बार हेलो अभिषेक को प्रिंट कर देगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे सिंपली एक बार ही इस फंक्शन को हम यहाँ से रन करें तो ये हमारा हेलो अभिषेक सिर्फ और सिर्फ एक बार ही प्रिंट करेगा। तो अगर हम चाहते हैं कि जैसे कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हमारा अभिषेक लिखा हुआ, ठीक है, अगर हम चाहते हैं कि ये हमारा हेलो के साथ हम लोग का नेम को भी प्रिंट कर दे तो हम तो हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, नेम यहाँ पे हम टाइप कर देंगे, ठीक है, नेम, और यहाँ पे सिंपली लिख देंगे स्ट्रिंग। स्ट्रिंग के बाद हम क्या करेंगे, हेलो के बाद यहाँ पे कॉमा दे देंगे और यहाँ पे सिंपली नेम दे देंगे। और हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम चाहते हैं कि ए बी एच आई लिख दें, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली हम अभी लिख देंगे और उसके बाद हम रन करेंगे तो ये हमारा सिंपली प्रिंट कर देगा हेलो और अभी को। तो यहाँ पे देखो ये हमारा हेलो और अभी को प्रिंट कर दिया। तो एक और प्रोग्राम बनाते हैं, उसका हेल्प समझेंगे। अब हम क्या करेंगे, दो नंबर्स को ऐड करा के देखेंगे। यहाँ तो हम नेम को ही ऐड करा रहे थे, तो सिंपली क्या करेंगे, इस फंक्शन के यहाँ से हम रेप्लिकेट कर देंगे और उसके बाद ये जो हमारा ऐड है ऐड वन कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्या कर देंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे नम वन और वो होता होगा हमारा इंट, और फिर यहाँ पे सिंपली हम लिख देंगे नम टू, वो होता होगा हमारा इंट, और ये क्या कर देता हूँ हेलो वर्ल्ड में ये simply num one plus num two कर देता हूँ। और यहाँ पे हम क्या करेंगे सिंपली यहाँ पे सिंपली हम कर देंगे ऐड, और यहाँ पे ऐड वन को कॉल करेंगे जो हमारा दो नंबर्स को ऐड करता हूँ। और यहाँ पे हम क्या करेंगे सिंपली दो नंबर्स को दे देंगे, जैसे twelve comma twenty three comma forty five, और उसके बाद हम यहाँ से इसको रन कर देंगे। तो इसको हम जैसे यहाँ से रन करेंगे तो पहले तो ये हमारा हेलो अभी को प्रिंट कर देगा और उसके बाद ये हमारा ओवरऑल सम को प्रिंट कर देगा। तो इस तरह से हम फंक्शंस को बनाते हैं। फंक्शन क्या करता है, फंक्शन हमारा क्या करता है, इजी कर देता है। एक बार हम इस कोड को लिख दिए और इसको हम जितना बार चाहे उतना बार इसको रन करेंगे और इसको बस हम वैल्यू बार बार बदल देंगे। एक वैल्यू भी रहेगा तब भी रन करेगा और अलग वैल्यू रहेगा तब भी रन करेगा। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इस तरह से वैल्यू बदल के भी हम इसको यूज कर सकते हैं। एक और यहाँ पे टाइप होता है, जैसे हम क्या करें, यहाँ पे हम सिंपली एक, एक नंबर ले रहे हैं इनपुट, एक नंबर इसमें ले रहे हैं, बट इसमें हम क्या करें, इसमें हम रिटर्न नहीं करें। तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसको रेप्लिकेट कर देंगे और यहाँ पे, यहाँ पे ऐड टू कर देंगे, ठीक है, ऐड टू। और हम क्या करेंगे, यहाँ जहाँ पे हम यहाँ पे ये दे रहे हैं, यहाँ पे सिंपली इंट लिख देंगे और क्या करेंगे, इसको हम रेप्लिक कमेंट करने के बाद सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे रिटर्न। रिटर्न में हम क्या करेंगे, num one plus num two कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे हम सिंपली नम टू कर देंगे और N U M num two कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपली इसको ऐड टू कर देंगे और ऐड टू करने के बाद सिंपली हम इसको प्रिंट करा देंगे F M T dot print L N. और क्या करेंगे कि हम इसको उसके अंदर ये ऐड को कॉल करेंगे, ठीक है। और उसके बाद देखो ये हमारा क्या एरर थ्रो कर रहा है कि ये मेरा रिटर्न यहाँ पे कुछ एरर हो रहा है और ये हमको यहाँ पे ऐड देना पड़ेगा, ऐड टू देना पड़ेगा। और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से क्लिक करके रन करेंगे तो ये मेरा कुछ इस तरह से भी रन हो जाएगा। तो हम इसको इस तरह से भी रन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम क्या करें, यहाँ पे हम डायरेक्टली कॉल कर रहे थे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम सिंपली प्रिंट एल एन इसी फंक्शन में करा रहे थे, बट अगर हम उस फंक्शन में हम प्रिंट एल एन नहीं कराएंगे, कुछ रिटर्न कराएंगे, तो सिंपली हम F M T dot print L N इस तरह कर देंगे, क्योंकि हमको वहाँ पे लास्ट में रिटर्न टाइप देना पड़ेगा। और उसके बाद सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करके इसको रन करेंगे तो ये हमारा रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो यही होता है फंक्शन हमारा गो में। तो डिस्क्रिप्शन में इसका कोड का लिंक दिया होगा, जो भी हम कोड किए उसका लिंक दिया हुआ होगा। ये जो हमारा पीडीएफ है इसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। So thanks for watching my video.